नमस्कार बच्चों, आज हम लोग Jharkhand Board का Question Bank सॉल्व करने वाले हैं, जो कि जेसीईआरटी ने Question Bank रिलीज किया है 2024 2024 का। और आज बच्चों हम लोग क्लास 12 का Question Bank सॉल्व करेंगे mathematics का। ठीक है बच्चों, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इसमें हैं, जो भी क्वेश्चंस दिए हैं Jharkhand Board ने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है और उम्मीद करते हैं कि इससे बहुत सारा क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने वाला है। ठीक है बच्चों, तो और आज हम ना चैप्टर 4 करेंगे Determinants सारणिक। इसके पहले हम लोगों ने Chapter 1 2 3 कर लिया है और आपने उसकी वीडियो अगर अभी तक नहीं देखी है तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख लें या फिर चैनल पर जाके प्लेलिस्ट में आप ना वो उन सारे वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है बच्चों, और आप लोग अगर नए आए हैं इस चैनल पर तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। ठीक है बच्चों, तो चलो स्टार्ट करते हैं। हम लोगों का Chapter 4 है Determinant का Question Bank. तो देखो हमारा जो पहला क्वेश्चन है ये है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, बहुविकल्पीय प्रश्न। चार इसमें चार ऑप्शन रहेंगे, चार में से एक सही होगा अपना। ठीक है बच्चों, तो चलो करते हैं। देखो क्या है पहला, ए इक्वल टू दिया हुआ है हमारा मैट्रिसेस, then determinant A. तो डिटर्मिनेंट ए क्या हो जाएगा, डिटर्मिनेंट ए है हमारे पास दो चार माइनस पाँच माइनस एक। तुम लोगों को पता है क्या कि इसको इसके साथ पहले मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, तो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, दो गुना माइनस एक, तो माइनस दो आ गया, फॉर्मूला का माइनस, और चार गुना माइनस पाँच, फिर इसको इसके साथ, ठीक है, चार गुना माइनस पाँच तो माइनस बीस, तो ऐसा हो गया। तो क्या आ गया, माइनस दो माइनस माइनस प्लस बीस, तो बीस में दो जा रहा है, कितना बचा अठारह। तो हमारा जो ऑप्शन है ऑप्शन बी हमारा सही है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 देखो, एक डिटर्मिनेंट है, बोल रहा है कि ये x जो है किसके बराबर होगा। तो देखो क्या आ रहा है तुम्हारा, इतना इक्वल्स टू, इसमें ना कुछ गड़बड़ हो गया, ये साथ में इसको जीरो होना चाहिए था, ये जीरो होना चाहिए था, ठीक है, तब x का मान निकलेगा। तो ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है क्वेश्चन में, तो ये यहाँ पर जीरो होगा। ठीक है, तो इसको आप लोग ठीक कर लेना। X टू अठारह x इक्वल्स टू जीरो, ये होगा क्वेश्चन। तो यहाँ से क्या हो गया तुम्हारा, x गुना x, पहले इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो x गुना x हुआ एक्स स्क्वायर, माइनस इसको इससे करेंगे तो अठारह, दो गुना अठारह कितना हो गया छत्तीस, और ये हो गया जीरो। और देखो यहाँ से क्या हो रहा है, एक्स स्क्वायर माइनस छः का स्क्वायर, छत्तीस को छः का स्क्वायर इक्वल टू जीरो कर लेते हैं। तो ये फॉर्मूला बना A square minus B square, A plus B और गुना ए माइनस बी बराबर ज़ीरो। तो यहाँ से x का मान जो आ रहा है ये माइनस प्लस छः इधर जाके माइनस छः हो जाएगा, माइनस छः जाके इधर प्लस छः हो जाएगा, तो प्लस माइनस छः, तो ऑप्शन बी हमारा सही है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, इसका वैल्यू बोल रहा है निकालने के लिए, तो क्या यहाँ भी देखो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, साइन टेन कॉस एट्टी, तो sine ten cos eighty degree और माइनस, अभी देखो यहाँ पर माइनस है, माइनस यहाँ पे minus cos ten cos ten degree into sine eighty degree into sine eighty degree. ठीक है, तो क्या आ रहा है तुम्हारा sine ten cos eighty plus cos ten sine eighty, तो यहाँ से हो गया sine A cos B plus cos A sine B, तो साइन ए प्लस बी तो दस डिग्री और प्लस एट्टी डिग्री, तो कितना आ गया साइन नब्बे डिग्री, और साइन नब्बे का मान कितना होता है एक, तो ऑप्शन ए हो जाएगा तीन का सही। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार क्या बोल रहा है, डिटर्मिनेंट ए डैश का डिटर्मिनेंट, तो ए डैश का डिटर्मिनेंट सिंपल बात है भाई, ए डैश का डिटर्मिनेंट जो होता है वो ए के डिटर्मिनेंट के बराबर होता है, याद रखना ए डैश का डिटर्मिनेंट ए के डिटर्मिनेंट के बराबर होता है। ए और ए डैश में क्या फर्क होता है, रो कॉलम ही तो सिर्फ चेंज होता है, बट डिटर्मिनेंट दोनों का इक्वल होता है। तो ए डैश का डिटर्मिनेंट इक्वल टू ए का डिटर्मिनेंट हो जाएगा, तो चार का ऑप्शन हो जाएगा सी, चार का ऑप्शन हो जाएगा सी, ए डैश का डिटर्मिनेंट बराबर ए का डिटर्मिनेंट। चलो क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कह रहा है कि अगर है ना A be the square matrix of order three by three, A वर्ग आव्यूह है तीन बाई तीन कोटि का, और डिटर्मिनेंट ए पहले से दिया हुआ है, ध्यान दो डिटर्मिनेंट ए पहले से दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है दो, हमको क्या निकालना है दो गुना डिटर्मिनेंट ए, क्योंकि ए जो हमारा है, ए जो हमारा मैट्रिक्स है, देखो ध्यान से, ए तीन बाई तीन का मैट्रिक्स है, ध्यान देना तीन रो तीन कॉलम, तो डिटर्मिनेंट में ए जो कॉमन होगा, ए जो कॉमन होगा ये तीन बार कॉमन बाहर निकल जाएगा। ये कितने बार निकलेगा तीन बार, क्योंकि तीन बाय तीन का है, तो पहला रो से भी दो निकला, दूसरा रो से भी दो निकला, तो ये दो का पावर तीन बार बाहर आ गया और ये डिटर्मिनेंट ए हो गया, याद रखना ये हो जाता है। तो दो का पावर तीन और डिटर्मिनेंट ए भी क्या है हमारा दो है, है ना, तो कितना हो गया दो का पावर तीन आठ, आठ गुना दो तो आठ दूनी सोलह, ऑप्शन पाँच का ए हमारा ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, पाँच का ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, याद रखना अगर ये चार बाय चार का होता तो दो चार बार बाहर होता, दो का पावर चार होता, ये दो बाय दो का होता तो दो दो बार बाहर होता, तो ऐसा होता। ठीक है, तो आप ऐसा आ, कर सकते हैं, ठीक है, इस तरह से आप बना सकते हैं। तो चलो क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग छः पर। आई, सिंपल बात है, डिटर्मिनेंट आई, आई क्या होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स होता है, और इसका डिटर्मिनेंट एक हो जाता है। आई का डिटर्मिनेंट कितना होता है, एक, तो ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा, सिक्स का ऑप्शन सी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सेवन बोल रहा है इसमें एक्स का वैल्यू क्या होगा, तो देखो क्या है हमारे पास, डिटर्मिनेंट एक्स दो दो एक बराबर जीरो, तो यहाँ से क्या हो गया, एक्स गुना एक एक्स माइनस दो गुना दो चार बराबर जीरो, तो x का मान इस तरह से क्या हो गया हमारा, चार हो जाएगा, ठीक है। x का मान क्या हो जाएगा हमारा इस तरह से चार, तो यहाँ पर जो है चार दिया हुआ नहीं है, माइनस चार है तो गड़बड़ हो गया। सात का ये एक्चुअली प्लस चार ही होना चाहिए, ऑप्शन गलत है, इसका ऑप्शन सही कर लो, बी होगा और चार आंसर होगा, माइनस चार नहीं होगा, ठीक है, ठीक है बच्चों, ऐसा। या फिर यहाँ पर माइनस दो रहता तो भले होता, बट माइनस दो तो है नहीं, दो है, तो x माइनस चार बराबर जीरो, तो x का वैल्यू चार होगा, तो इस ऑप्शन बी ही होगा, बट ये माइनस नहीं होगा, ये क्या होगा, प्लस होगा, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, देखो ध्यान से, कहता है इसका डिटर्मिनेंट क्या होगा, बहुत इजी है। देखो ये ना ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है, देखो यहाँ पे नीचे एक देखो ऊपर की ओर ट्रायंगल बना है ना, नीचे जीरो है, तो जब भी ट्रायंगुलर मैट्रिक्स हो ना भाई, तो इसमें क्या करो, बस इसका इसका जो डायगोनल है इसको गुना कर दो, यही तुम्हारा आंसर आ जाएगा। डायगोनल गुना कर दो जब भी ट्रायंगुलर मैट्रिक्स हो जाए, या फिर बीच में ऊपर अगर ये तीनों जीरो हो जाता, नीचे जीरो हो जाता, या ऊपर नीचे दोनों जीरो हो जाता, तो इस कंडीशन में सिर्फ बीच वाला को गुना करो, तो क्या आ गया, दो गुना पाँच गुना दो, तो दस गुना दो बीस, और हमारा आंसर हो जाएगा बीस। ऑप्शन ए हमारा सही है, आठ का ऑप्शन ए हमारा सही है, याद रखना ये, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नाइन, शून्य वर्ग आव्यूह का सारणिक क्या होगा। सिंपल बात है, determinant of a null square matrix. Null square matrix मतलब क्या है तुम्हारा, सारा एलिमेंट जीरो है, सारा एलिमेंट जीरो है तो उसका डिटर्मिनेंट भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सारा एलिमेंट जीरो तो डिटर्मिनेंट भी जीरो माइनस जीरो करोगे जीरो ही होगा, तो सारा एलिमेंट अगर जीरो है तो उसका डिटर्मिनेंट भी क्या हो जाएगा भाई, जीरो ही हो जाएगा। तो नाइन का क्या हो गया, ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, टेन क्या कहता है, area of a triangle is always, त्रिभुज का क्षेत्रफल हमेशा, ध्यान देना त्रिभुज का क्षेत्रफल हमेशा बोलता है निगेटिव होगा, पॉजिटिव होगा, जीरो होगा, इनमें से कोई नहीं होगा। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल हमेशा जो होता है वो पॉजिटिव होता है, हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव, क्योंकि क्षेत्रफल कभी निगेटिव हो ही नहीं सकती है, क्षेत्रफल माइनस में नहीं होता है, क्षेत्रफल हमेशा जो होता है वो पॉजिटिव होता है, धनात्मक होता है, ठीक है, याद रखना, क्षेत्रफल कभी निगेटिव नहीं होता है, दूरी कभी निगेटिव नहीं होती है। तो ये सब कुछ चीज़ें हैं जो कि कभी निगेटिव नहीं होता है, हमेशा ही पॉजिटिव होता है। तो ये हमारा दस नंबर हो गया, ठीक है।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, ठीक है। कहता है कि a square matrix is invertible, एक वर्ग आव्यूह व्युत्क्रमणीय है कब? याद रखना इन्वर्टिबल कब होता है, जब डिटर्मिनेंट ए जीरो ना हो तभी वो क्या होता है, इन्वर्टिबल होता है, व्युत्क्रमणीय होता है। तो यही तुम्हारा याद रखना है कि डिटर्मिनेंट ए अगर जीरो नहीं है तभी जाके उसका इन्वर्स निकाल सकते हैं, अगर जीरो हो गया तो फिर उसका इन्वर्स निकाल नहीं सकते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ए इन्वर्स का फॉर्मूला होता है एक बटे डिटर्मिनेंट ए गुना एडजॉइंट ए, ऐसा फॉर्मूला होता है। तो अगर ये डिटर्मिनेंट ए जीरो हो जाएगा तो किसी भी किसी भी भिन्न का जो हर है, है ना, डिनोमिनेटर, अगर ये जीरो हो जाएगा तो फिर किसी फ्रैक्शन का डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा तो फिर वो फ्रैक्शन क्या होगा, अनडिफाइंड हो जाता है। तो इसीलिए इसका जो है हमारा आ, ये जीरो नहीं होना चाहिए, तो ये डिटर्मिनेंट ए कभी जीरो नहीं होगा। तो ऑप्शन जो है हमारा सी हो जाएगा, तो ग्यारह का ऑप्शन सी हो गया हमारा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखो क्या कह रहा है, ए व्युत्क्रमणीय आव्यूह है तो ए इनवर्स का मान क्या होगा। A is a invertible matrix then A inverse will be, A invertible है। अच्छा देखो तो ए गुना ए इनवर्स क्या होता है, आई होता है, तो बोलता है ए इनवर्स क्या होगा, ए इनवर्स क्या होगा, ठीक है। तो matrix then A inverse will be, तो ए इनवर्स क्या होता है, तो ए इनवर्स बराबर ए, अगर इन्वर्टिबल मैट्रिक्स है ए इनवर्स, अभी तुरंत ही पढ़ाए थे ना कि ए इनवर्स आई, तो ये तो ए इनवर्स का मान एक बटे ए आ जाएगा, एक बटे ए तो है ही नहीं हमारे पास। तो अब हमारे पास दूसरा ऑप्शन यही बचा, हम लोग अभी तुरंत पढ़े थे, क्या पढ़े थे कि भैया जी ए इनवर्स जो होता है एक बटे डिटर्मिनेंट ए होता है और गुना एडजॉइंट ए होता है, ठीक है। यही फॉर्मूला अभी तुरंत पढ़ रहे थे हम लोग कि ए इनवर्स क्या होता है, एक बटे डिटर्मिनेंट ए और गुना एडजॉइंट ए होता है, तो एक बटे डिटर्मिनेंट ए गुना एडजॉइंट ए, ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा बारह का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन यहाँ भी देखो, अभी तुरंत सिखा रहे थे, देखो यहाँ नीचे ये वाला भी जीरो है, ये सब भी जीरो है, इसका डिटर्मिनेंट निकालना, बस ये बीच वाले को गुना कर लो, तो बीच वाले को गुना करेंगे तो दो गुना तीन, दो गुना तीन और गुना आठ, ठीक है, दो तिया छः, छः अट्ठे अड़तालीस, फोर्टी एट है ना, ऑप्शन सी हमारा सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह, इसका मान तो बहुत आसान है, इसको इससे गुना करो तो दो गुना माइनस दो और माइनस चार गुना जीरो, इसको फिर इससे कर लो तो हो गया तुम्हारा माइनस चार माइनस जीरो बराबर क्या आया, माइनस चार आ गया, तो ऑप्शन ए हमारा चौदह का ऑप्शन ए सही है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, पंद्रह नंबर देखो डिटर्मिनेंट में कोई एक पूरा रो जीरो हो तो उसकी वैल्यू जीरो हो जाती है, कोई एक रो पूरा या कोई एक कॉलम पूरा जीरो हो तो उसकी वैल्यू जीरो हो जाती है, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। तो यहाँ पर देखो पहला रो पूरा जीरो है तो ये हमारा जीरो हो गया, ठीक है, डी ऑप्शन पंद्रह का डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, सोलह कहता है इसमें से कौन सा सही है, तो डिटर अभी तुरंत पढ़े थे कि क्या होता है, डिटर्मिनेंट ए बराबर डिटर्मिनेंट ए डैश, तो ऑप्शन ए हमारा सही है। डिटर्मिनेंट ए बराबर माइनस डिटर्मिनेंट ए डैश नहीं, ये नहीं, तो ए ऑप्शन सही है, डिटर्मिनेंट ए बराबर ए डैश का डिटर्मिनेंट सही है, सोलह का ए ऑप्शन हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, सत्रह कहता है Value of the determinant of a matrix exist if matrix is, कहता है किसी आव्यूह के सारणिक का मान संभव है यदि आव्यूह, सिंपल सा बात है, तभी आप ना सारणिक निकाल सकते हैं, डिटर्मिनेंट निकाल सकते हैं जब वो एक स्क्वायर मैट्रिक्स हो, वर्ग आव्यूह हुआ, आयत आव्यूह का नहीं हो सकता है, किसी भी आव्यूह का नहीं हो सकता है, तो वर्ग आव्यूह होगा तभी आप उसका क्या कर सकते हैं, सारणिक निकाल सकते हैं, डिटर्मिनेंट का मान निकाल सकते हैं, वर्ग आव्यूह होगा तो। अगर वर्ग आव्यूह नहीं है तो फिर आप जो है ना सारणिक नहीं निकाल पाइएगा, उसका मान संभव ही नहीं है। ठीक है, तो ये था तुम्हारा सत्रह का ए। अठारह नंबर, यहाँ पर भी देखो बहुत आसान है, क्या कह रहा है कि x दो तीन एक ये जो है आठ के बराबर है, तो x को एक से गुना करो तो x गुना एक x हो जाएगा माइनस, यहाँ से दो गुना तीन छः हो जाएगा बराबर आठ आ गया, तो x का मान क्या हो गया आठ, और माइनस छः इधर जाके हो गया प्लस छः, तो x का मान हो गया चौदह। ठीक है, तो ऑप्शन सी हमारा सही है। ठीक है, ये अठारह का ऑप्शन सी हो गया हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, उन्नीस नंबर। यहाँ भी तुम देखो क्या दिख रहा है, अच्छा यहाँ पर देख लो क्या दिख रहा है, ये बीच वाला सब जीरो हो गया है ना, या फिर ऐसे देख लो ना, पूरा का पूरा एक कॉलम जीरो है, पूरा का पूरा एक कॉलम हमारा जीरो है, तो जैसे ही पूरा का पूरा एक कॉलम जीरो तो इसकी मान क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। कोई एक रो या कोई एक कॉलम का अगर हर एक एलिमेंट जीरो है तो उसका मान क्या हो जाएगा, जीरो। तो ऑप्शन उन्नीस का ऑप्शन ए आ जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो क्या कहता है, गुण क्या कहता है कि डिटर्मिनेंट में कोई भी दो रो या दो कॉलम एक समान हो तो उसकी मान जीरो होती है। तो देखो दो तीन एक, दो तीन एक, मतलब पहला रो और तीसरा रो दोनों एक समान है, इसीलिए इसका मान कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। कोई भी दो रो या कोई भी दो कॉलम एक समान हो तो उसका डिटर्मिनेंट जीरो होता है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा बीस का। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। यहाँ भी देखो ढूंढो क्या कोई रो कोई कॉलम एक समान है, है ना, कोई रो, हाँ दिख रहा है कि देखो ये वाला दूसरा रो और तीसरा रो दोनों एक समान है, तो इसका मान भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो इक्कीस का भी ऑप्शन सी हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। यहाँ पर भी देखो पहला रो दूसरा रो दोनों क्या है, एक समान है, है ना, तो दोनों एक समान है, तो इसका मान भी क्या हो जाएगा, जीरो। तो बाईस का कितना हो गया, ए ऑप्शन हमारा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, तेईस। अच्छा इसका मान यहाँ पर बराबर नहीं है, तो इसको तो गुना करो इधर से, आठ पंचे चालीस माइनस चार दूनी आठ, तो चालीस में आठ गया कितना बचा, बत्तीस। ऑप्शन डी हमारा सही है, ऑप्शन डी हमारा सही है तेईस का। चलो चौबीस का देखो तो ये भी, ये दोनों रो एक समान है या दोनों कॉलम बोल दो एक समान है, इसलिए इसका मान क्या हो जाएगा, जीरो, डी हो जाएगा हमारा चौबीस का। चलो पच्चीस पर आते हैं। ठीक है, बोल रहा है इसका कोफैक्टर निकालने के लिए, इसका कोफैक्टर और पाँच, पाँच का कोफैक्टर निकालने बोला है, तो पाँच ये वाला चीज है, अच्छा ये वाला पाँच है, इसका कोफैक्टर निकालो, सहखंड निकालो, तो cofactor of five, cofactor ऑफ फाइव, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कोफैक्टर निकालना है तो हमको इसको कैपिटल ए से डिनोट करते हैं। और ये वाला जगह कौन सा है, तीसरा रो दूसरा कॉलम, ये क्या है तुम्हारा तीसरा रो है दूसरा कॉलम है, तो इसको थ्री टू बोलते हैं, तीसरा रो दूसरा कॉलम, ठीक है। तो ये ए थ्री टू, तो ये तीन दो पाँच आया, पाँच का आ गया माइनस, और ये अपना रो और अपना कॉलम डिलीट कर देगा। अब जो बचेगा उसका डिटर्मिनेंट निकाल दो, कितना आ रहा है एक दो चार दो, ठीक है। तो कितना आ गया तुम्हारा माइनस दो इक्का दो और माइनस दो चौके आठ, तो कितना आ रहा है माइनस दो माइनस आठ माइनस छः, तो माइनस माइनस कितना हो गया प्लस छः। ऑप्शन ए हमारा सही है, तो 25 का ऑप्शन ए हमारा सही है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। 26 माइनर निकालना ए टू वन, तो ए टू वन, तो सिंपल बात है भैया, ए टू वन ये है टू वन, ये रो खत्म ये कॉलम खत्म, छः का डिटर्मिनेंट और छः का डिटर्मिनेंट छः ही हो जाता है, तो ऑप्शन सी हमारा सही है, 26 का सी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question twenty seven minor M one one, M one one, तो M one one minor, M one one का मतलब हो गया माइनर वन वन, इसको छोटा से भी डिनोट करते हैं, छोटा एम वन वन लिख सकते हो, और ए वन वन भी चलता है तुम्हारा, जैसे यहाँ पर तुम्हारा माइनर था हमारा, ठीक है, ए वन वन का ए वन टू का माइनर निकालना, ए टू वन का माइनर हम लोग निकाले थे, यहाँ पर माइनर निकालना है वन वन का, ए वन वन ये है तीन का, तो ये अपना रो और अपना कॉलम डिलीट कर लेगा, तो ये कितना बचेगा जीरो एक एक एक, तो जीरो गुना एक जीरो माइनस एक गुना एक एक, तो आंसर कितना हो गया माइनस एक। ऑप्शन डी हमारा सही है, सत्ताईस का ऑप्शन डी हमारा सही है। चलो अट्ठाईस पर आते हैं, एडजॉइंट ए निकालना है इसका। चलो देखो अट्ठाईस में एडजॉइंट ए निकालना है, तो देखो दो बाय दो का एडजॉइंट निकालना बहुत आसान होता है। कैसे होता है समझ लो, इस दोनों को आपस में इंटरचेंज कर लो, अदली बदली कर लो, तो एडजॉइंट इस दोनों को आपस में अदली बदली करो, चार दो को आपस में अदली बदली कर लो, चार दो के जगह पे दो, चार के जगह पर, तो यहाँ चार आ गया, यहाँ दो आ गया, और इस दोनों का चिन्ह बदल दो, ये तीन है तो माइनस तीन आ जाएगा, ये माइनस पाँच है तो पाँच आ जाएगा, तो ये तुम्हारा हो गया एडजॉइंट, ठीक है। तो एडजॉइंट अगर दो बाय दो का बोले तो दो बाय दो का निकालना बहुत ही आसान है। कैसे समझ गया बात, कि इस दोनों को जो है आपस में अदली बदली कर लो, इस दोनों का चिन्ह बदल, इस दोनों को आपस में अदली बदली कर लो और इस दोनों का चिन्ह बदल दो, तो इस तरह से जो हमारा आंसर आ जाएगा चार माइनस तीन पाँच दो, अट्ठाईस का डी ऑप्शन है हमारा, ठीक है, अट्ठाईस का डी ऑप्शन हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। उनतीस कहता है ए एन बाय एन का है तो के ए कितना होगा, तो बहुत साधारण सा बात है, एन बाय एन का के ए कितना होगा, डिटर्मिनेंट के ए, सिंपल सा बात है। ये के जो है भाई जिस ऑर्डर का मैट्रिक्स होगा हर एक रो से एक एक के निकलेगा, तो यहाँ पर बोल रहा है एन बाय एन का है, एन रो एन कॉलम है, तो के का पावर एन बार बाहर आएगा के, तो के का पावर एन और डिटर्मिनेंट ए हो जाएगा, के का पावर एन और डिटर्मिनेंट ए हो जाएगा, और ये उनतीस का जो आंसर है ऑप्शन बी हो जाएगा हमारा, ठीक है, के का पावर एन और डिटर्मिनेंट ए ऑप्शन बी हो जाएगा उनतीस का। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
इसका मैट्रिक्स विकर्ण अभी इतना का सारणिक, देखो ये सारणिक निकालने के लिए बोला, डायगोनल, डायगोनल मैट्रिक्स कहने का मतलब ये है पाँच जीरो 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 छः सात और जीरो छः जीरो और जीरो जीरो सात, ऐसा है। ऐसे भी जान लो कि ये इसका जो डायगोनल मैट्रिक्स का जो डिटर्मिनेंट होता है, बस इसको गुना कर लो, तो पाँच गुना छः गुना सात, क्योंकि ऊपर नीचे तो जीरो है, कुछ फर्क ही नहीं पड़ेगा, बस इसको डायरेक्ट गुना कर लो, छः पंचे तीस, तीस सत्ते दो सौ दस, तो दो सौ दस, ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है। ठीक है, ये था तीस नंबर क्वेश्चन। चलो अब हम लोग आ गए अति लघु उत्तरीय प्रश्न में। ठीक है, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन, मतलब सबका ना हमको क्या कहा है, डिटर्मिनेंट निकालने, तो चलो एक एक करके सबका डिटर्मिनेंट निकालते हैं। तो A number solution short question है, पाँच चार दो छः, तो यहाँ पर तो पूरा लिख के बनाना पड़ेगा हमको, तो पूरा लिख के बनाओ। तो पाँच गुना छः और माइनस चार गुना दो, ठीक है, तो कितना हो गया, छः पंचे तीस और माइनस आठ, और तीस माइनस आठ कितना हो जाएगा, बाईस। ठीक है बच्चों, तीस माइनस आठ कितना हो गया हमारा, बाईस। अभी बी करते हैं सब, देखो अब, अब बी देखो थ्री बाई थ्री का है, बी क्या है हमारा थ्री बाई थ्री का। तो देखते हैं यहाँ पर सोल्यूशन क्या है हमारे पास, डिटर्मिनेंट चाहो तो ऐसे डेल्टा दे देंगे, डिटर्मिनेंट को ऐसे भी सूचित करते हैं, दो तीन चार एक जीरो दो, ठीक है, पाँच जीरो तीन। तो इसमें से क्या बात का ध्यान रखना है कि सबसे ज़्यादा जो है, सबसे ज़्यादा किस में है, सबसे ज़्यादा जीरो किस में है, तो सबसे ज़्यादा जीरो हम लोगों को किस में दिख रहा है, कॉलम टू में, कॉलम टू में। तो जिसमें सबसे ज़्यादा जीरो हो आप उसी के अनुदिश उसका क्या करें, विस्तार कर लें। ठीक है, कॉलम टू में, क्योंकि दो को जीरो है, तो सी टू है ना, एक्सपेंड अलोंग सी टू, या फिर लिख सकते हो सी टू के अनुदेश प्रसरण करने पर या विस्तार करने पर। तो हम ना इंग्लिश में लिख रहे हैं एक्सपेंड अलोंग, आप हिंदी में भी चाहो तो हिंदी में भी लिख सकते हो एक्सपेंड अलोंग सी टू, या आप सी टू के अनुदिश प्रसरण करने पर। तो क्या हो जाएगा, determinant C two, C two यहाँ से शुरू होता है तो ये वाला होता है प्लस, तो यहाँ माइनस, तो इसका सिंबल होगा माइनस प्लस माइनस, तो तीन में माइनस, तो माइनस तीन आ गया। अब माइनस तीन अपना रो और अपना कॉलम को डिलीट करेगा, अपना रो और अपना कॉलम को डिलीट करेगा, तो क्या बचेगा, एक दो पाँच तीन, एक दो पाँच तीन, ये बचा। ठीक है, फिर प्लस जीरो माइनस जीरो, तो यहाँ से क्या हो गया, माइनस तीन, तीन गुना एक तीन, माइनस दो गुना पाँच दस। ठीक है, तो क्या आ रहा है तुम्हारा, माइनस तीन गुना माइनस सात, तो क्या आ गया तुम्हारा इक्कीस। तो ये हमारा आंसर है। ठीक है, ये हमारा आंसर है, बी हमारा इक्कीस आंसर हो गया। ठीक है, चलो अब आते हैं हम लोग सी में। तो सी देखो क्या है हमारा, यहाँ पर सी बनाते हैं हम लोग सी में। तो सॉल्यूशन सी देखो क्या है हमारे पास, डिटर्मिनेंट जो है वो देखो क्या है तुम्हारे पास, एक चार जीरो एक चार जीरो दो पाँच जीरो तीन छः तीन, है ना। तो इसमें देखो सबसे ज़्यादा जीरो कहाँ दिख रहा है, सबसे ज़्यादा जीरो सी थ्री में दिख रहा है। तो सी थ्री के अनुदिश प्रसरण करने पर, तो expand along, expand along C three, ठीक है। तो this implies determinant equal to C three के अनुदिश प्रसरण कर लो। तो ये हो गया प्लस माइनस, यहाँ प्लस, तो प्लस जीरो माइनस जीरो फिर प्लस तीन, तो ये क्या होगा तीन, अपना रो और अपना कॉलम डिलीट कर लेगा, एक चार दो पाँच बचेगा, एक चार दो पाँच, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो गया तीन और पाँच माइनस आठ, पाँच माइनस आठ, तो कितना हो गया हमारा तीन गुना माइनस तीन बराबर माइनस नौ, तो सी का उत्तर हो गया माइनस नौ, ठीक है। चलो हम लोग डी का बात करते हैं। तो यहाँ से इधर तो डी का बात करते हैं। डी देखो क्या है हमारे पास, डी देखो क्या है हमारे पास, सॉल्यूशन डिटर्मिनेंट क्या है हमारे पास, दो चार छः एक दो तीन तीन एक जीरो, ये है तुम्हारा डी। चलो देखो इसमें क्या हो रहा है, एक ही जीरो दिख रहा है, या तो सी थ्री पर कर लो या आर थ्री पर कर लो। तो आर थ्री पर कर लेते हैं, expand along, expand along R three, R three पर एक्सपेंड करो तो डिटर्मिनेंट इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर थ्री पर एक्सपेंड कर रहे हैं तो यहाँ से आर थ्री, ये प्लस माइनस प्लस, यहाँ से सिंबल याद रखना, भूल जाओगे तो यहाँ से प्लस से स्टार्ट करो, तो प्लस माइनस प्लस, तो हमको आर थ्री इस पर करना है, हमको आर थ्री पर, तो ये हो जाएगा प्लस, ये माइनस, ये प्लस, तो प्लस थ्री, अपना रो और अपना कॉलम खत्म, क्या बचा चार छः दो तीन, चार छः दो तीन, माइनस, ये प्लस के बाद माइनस एक, और ये अपना रो अपना कॉलम खत्म, दो छः एक तीन, दो छः एक तीन, है ना, दो छः एक तीन। अच्छा इसको ना डायरेक्ट भी बना सकते थे, है ना, क्योंकि देखो यहाँ पर आप प्रॉपर्टी से भी बना सकते थे। अगर इसका डिटर्मिनेंट निकालना है, जीरो दिख रहा है यहाँ पर, तो अभी ये लिख देते हैं और ऐसे भी बना के दिखाते हैं। तो क्या आ रहा है तुम्हारा माइनस एक, ये तो दो छः एक तीन, दो छः एक तीन, और यहाँ पे प्लस जीरो हो गया। तो आप ऐसे भी कर सकते हो। तो डिटर्मिनेंट इक्वल टू तीन, बारह माइनस बारह, बारह माइनस बारह, माइनस एक, छः माइनस छः, प्लस जीरो तो हटाओ, उसको लिखने का जरूरत नहीं, तो यहाँ से ये कट गया, यहाँ से ये कट गया, तो आंसर आ गया हमारा डिटर्मिनेंट इक्वल्स टू तीन गुना जीरो माइनस एक गुना जीरो बराबर जीरो आंसर हो गया। ठीक है, जीरो आंसर हो गया, ये हमारा जीरो हो गया। तो देखो डायरेक्ट ऐसे भी दिख रहा था कि आर वन और आर टू ये दोनों अनुपातिक है, प्रोपोर्शनल है, है ना, एक बटे दो दो, चार बटे दो दो, छः बटे तीन दो, तो अनुपातिक है, तो ऐसे ही डायरेक्ट हम जीरो लिख सकते थे, बट निकाल दिए इस तरह से, तो इस तरह भी जीरो आ जाएगा। ऑप्शन अब ई पर चलते हैं। ठीक है, ई, तो डी के बाद ई देखो क्या है हमारा, ये डी था, और ई देखो क्या है हमारे पास, एक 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 दो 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 तीन तीन तीन। तो देखो सॉल्यूशन क्या है तुम्हारे पास, डिटर्मिनेंट इक्वल्स टू एक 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 दो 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 और तीन तीन तीन, ऐसा है। तो साफ दिख रहा है एक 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 दो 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 तीन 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 अनुपातिक है। यहाँ देखो ये अनुपातिक है ना, एक दो तीन, या फिर सीधा देख लो ये एक दो तीन, ये एक दो तीन, इसका मान सीधे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे इसके पीछे का रीज़न क्या लिखोगे कि C one and C two are identical, C one और सी टू एक समान है, आर आइडेंटिकल, आइडेंटिकल, तो आप इसका वैल्यू डायरेक्ट जीरो लिख सकते हो। सी वन और सी टू क्या है तुम्हारा, आइडेंटिकल है। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से हम लोग इसका कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका इसके इसकी तरह से हम लोग यहाँ पर आइडेंटिकल हम लोग दिखा दिए। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन अति लघु उत्तरीय प्रश्न का। चलो क्वेश्चन नंबर टू, यहाँ से देखो क्या हो रहा है तुम्हारा सॉल्यूशन, बोल रहा है ये दिया हुआ है, है ना, ये डिटर्मिनेंट बराबर ये डिटर्मिनेंट, तो एक्स का मान ज्ञात करो। तो क्या दिया हुआ है तुम्हारे पास, तीन एक्स सात माइनस दो चार बराबर आठ सात छः चार, ऐसा। तो यहाँ से कर लो, इसको इससे गुना करो, चार तिया बारह एक्स, इसको इससे करेंगे चार तिया बारह एक्स माइनस सात गुना माइनस दो माइनस सात दूनी चौदह बराबर यहाँ से आठ चौके बत्तीस माइनस सच्छंग बयालीस। तो यहाँ से क्या हो रहा है, बारह एक्स प्लस चौदह बराबर माइनस दस। ठीक है, और देखो अभी यहाँ से क्या हो गया, बारह एक्स बराबर माइनस दस, चौदह इधर आके माइनस चौदह हो जाएगा, और क्या बन गया हमारा, अब देखो ध्यान से, बारह एक्स बराबर माइनस चौबीस, और यहीं से देखो एक्स का मान कितना आ गया हमारा, माइनस चौबीस बटे बारह, तो बारह दूनी चौबीस, तो एक्स का मान क्या हो रहा है, माइनस दो, और यही हमारा उत्तर हो गया। ये था हमारा प्रश्न क्वेश्चन नंबर दो, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन देखो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन सबका क्या बोल रहा है, write the cofactor of all element. देखो हमारे पास जो डिटर्मिनेंट है, हमारे पास जो डिटर्मिनेंट है वो है तीन माइनस दो चार और छः, सबका कोफैक्टर निकालना है। तो कोफैक्टर हम लोग हमेशा ए वन वन, कोफैक्टर को ए वन वन बोलते हैं, ए वन टू, देखो कोफैक्टर कितना आसानी से निकाल सकते हैं, ए टू वन और ए टू टू, ठीक है। तो ए वन वन क्या है तुम्हारे पास, सबका साइन डालो, कोफैक्टर निकालना याद रखना, हम रो को कॉलम में लिखते हैं, इसका फायदा इस तरह से आदत बना लो हमेशा रो को कॉलम में लिखने से, इससे एडजॉइंट निकालना बहुत आसान होता है, तो एक आदत ही बना लो इस तरह से। तो ए वन वन, ये साइन वन वन का प्लस नहीं लिखेंगे, one two three minus, two one का टू वन थ्री माइनस और टू टू फोर। जो सम संख्या आएगा उसमें प्लस का चिन्ह देंगे, जो विषम संख्या आएगा उसमें माइनस का चिन्ह देंगे, इसको जोड़ के देख लो सम और विषम आता है। अब वन वन ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, ये रहा छः, ठीक है। फिर वन टू, ये वन टू है, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, ये क्या बचा चार, टू वन, ये टू वन, ये ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, क्या है माइनस टू, तो माइनस माइनस हो गया प्लस टू, और टू टू ये रो और ये कॉलम खत्म, ये क्या बचा तीन। तो इस तरह से हमारा पूरा का पूरा आ गया, ठीक है, कोफैक्टर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, ठीक है। अच्छा, प्रूव दैट, साबित करना है इतना बराबर जीरो। तो देखो ये सॉल्यूशन बहुत ही आसान है। क्या है हमारे पास, L H S, L H S बराबर वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर, ठीक है, omega omega square one, omega square one omega, ठीक है। तो अभी इसमें क्या कर देते हैं हम लोग, देखो यहाँ पर तीनों को R one R two R three तीनों को जोड़ देते हैं। तो अप्लाई करते हैं हम लोग R one, R one plus R two plus R three, तीनों को जोड़ते हैं, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, R one R two R three तीनों को जोड़ेंगे तो आ जाएगा हमारा one plus omega plus omega square, फिर क्या आ जाएगा omega plus omega square plus one, फिर क्या हो जाएगा omega square plus one plus omega, ठीक है। तीनों को हम लोग जोड़ जोड़ लिया, R one R two R three, और बाद बाकी ऐसे ही रहने दो, omega omega square one, omega square one और ओमेगा। अब देखो हमारे पास दिया हुआ है ही सब, one plus omega plus omega square zero, तो ये हो गया जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, तो omega omega square one, omega square one omega, ऐसा आ गया, ठीक है। तो पूरा का पूरा एक रो जीरो हो गया, तो इसका आंसर जीरो, और ये हमारा आर एच एस हो गया, ठीक है बच्चों। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो कहता है यहाँ डिटर्मिनेंट दिया हुआ है और हमको x का वैल्यू निकालना है। देखो सॉल्यूशन, क्या है हमारे पास, x माइनस नौ एक सात एक बराबर जीरो। तो यहाँ से क्या हो गया, इसको इसके साथ गुना करो, x माइनस नौ गुना एक तो x माइनस नौ हो गया, अब माइनस एक गुना सात तो सात हो गया, बराबर जीरो हो गया। तो x माइनस सोलह बराबर जीरो, तो x का मान कितना आ गया, सोलह। तो ये हमारा आंसर हो गया x का मान सोलह। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छः, write the matrix from the equation. कहता है इस इक्वेशन से मैट्रिक्स निकालना है। तो देखो ये भी बहुत आसान है। सॉल्यूशन क्या दिया हुआ है, गिवन दिया हुआ है हमारे पास दो एक्स माइनस वाई बराबर माइनस दो और तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर तीन। तो इसको मैट्रिक्स में लिखना है तो हम लोग लिख सकते हैं it can be written as, it can be written as, देखो यहाँ से पहला मैट्रिक्स x का कोफिशिएंट दो, y का कोफिशिएंट माइनस वन, x का कोफिशिएंट यहाँ पर तीन, y का कोफिशिएंट यहाँ पर चार, ठीक है, और ये क्या है तुम्हारा x और y, और ये किसके बराबर है माइनस दो तीन। तो यही हो गया तुम्हारा इक्वेशन को मैट्रिक्स के रूप में लिखने के लिए। ठीक है, तो मैट्रिक्स के रूप में लिख लिए। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर छः। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर छः। चलो क्वेश्चन नंबर सात, इसका मान निकालना है। ठीक है, इसका इवैल्यूएट मान निकालना है, तो निकालते हैं मान इसका। देखो क्या हो रहा है, सॉल्यूशन डिटर्मिनेंट क्या है तुम्हारे पास, देखो पाँच साठ सात तीन छत्तीस दो दो चौबीस चार। देखो तो सी टू में ये साठ छत्तीस चौबीस है, तो बारह, देखो बारह कॉमन आ रहा है इसमें, बारह कॉमन आ रहा है, तो सी टू से बारह कॉमन लेने पर, टेकिंग कॉमन, हिंदी में लिखोगे तो लिखना सी टू से बारह कॉमन लेने पर, taking common twelve from C two, C two से कॉमन ले लेते हैं, सी टू से कॉमन ले लिए तो यहाँ से बारह आ गया, और क्या बचा यहाँ पर, तो पाँच तीन दो यहाँ बचा, बारह कॉमन लिया तो बारह पंचे साठ, बारह तिया छत्तीस, बारह दूनी चौबीस, सात दो और कितना हो गया चार आ गया, तो ये हो गया बारह। और देखो यहाँ पर सी वन और सी टू दोनों आइडेंटिकल है, एक समान है, इसका मतलब इसका वैल्यू जीरो हो जाएगा, बारह गुना जीरो। रीजन क्या लिखोगे, C one and C two एक समान है, आर आइडेंटिकल, आर आइडेंटिकल, ये एक समान है, इसीलिए बारह गुना जीरो क्या हो गया, जीरो, और ये हमारा आंसर हो गया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सात। चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ। देखो यहाँ पर, अच्छा अभी आ गया हमारा शॉर्ट क्वेश्चन, ठीक है, लघु उत्तरीय, तीन मार्क्स वाला क्वेश्चन हमारा आ गया। तो सॉल्यूशन तीन मार्क्स वाले में देखो क्या है तुम्हारा डिटर्मिनेंट, ये हमको प्रूफ करना है इतना बराबर इतना, तो एक ए ए स्क्वायर, एक बी बी स्क्वायर, एक सी सी स्क्वायर, ठीक है, ये रहा। अच्छा तो अब क्या करना है इसमें हमको, सबसे देखो एक आ ही गया, ज़्यादा से ज़्यादा जीरो बनाओ, है ना। तो देखो यहाँ पर हम लोग क्या अप्लाई करते हैं, apply R one, R one minus R two पहले ये कर लेते हैं, देन उसके बाद R two minus R three. तो तुम्हारे मन में आएगा कि sir R three minus R one भी कर ही दो, क्योंकि देखो आर वन बदल चुका अभी यहाँ पे, इसका उपयोग आगे नहीं कर सकते हैं, तो देखो हम आगे नहीं किए। आर टू बदल गया, इसका उपयोग भी हम अब नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ पर आर थ्री में तो अब किसी का उपयोग आर वन आर टू का कर ही नहीं सकते हैं, तो हम लोग को बस दो ही लगा सकते हैं एक बार में, या फिर आप अलग अलग करो, पहला ये वाला लगा लो, एक लाइन करने के बाद दोबारा ये लगा लो, आप ऐसे भी कर सकते हो। तो हम एक ही साथ लगा देते हैं, आप चाहो तो दो अलग अलग स्टेप में भी लगा सकते हो। तो R one minus R two करेंगे तो एक माइनस एक जीरो, ए माइनस बी, और यहाँ क्या A square minus B square, A square minus B square हो गया। अभी यहाँ पर एक माइनस एक जीरो, बी माइनस सी, और यहाँ B square minus C square, B square minus C square, और फिर यहाँ पर क्या है वन सी सी स्क्वायर, ठीक है, ऐसा आ गया। तो अब देखो इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ से तो हमारा हो गया zero, A minus B, A square minus B square को क्या लिख सकते हैं, ए प्लस बी गुना ए माइनस बी, ठीक है। और यह देखो जीरो, और ये हुआ बी माइनस सी, और ये B square minus C square, B plus C into B minus C, ऐसा, और ये है वन सी, और ये है सी स्क्वायर, ठीक है, ये है हमारे पास। अब देखो यहाँ से क्या हो रहा है हमारा, देखो आर वन में ए माइनस बी कॉमन है, आर टू में बी माइनस सी कॉमन है, है ना। तो आर वन से ए माइनस बी और आर टू से बी माइनस सी कॉमन लेने पर, और इंग्लिश में लिखेंगे taking common, taking common A minus B from R one and B minus C from R two, ठीक है, ऐसा। तो यहाँ से क्या हो गया हमारा, ए माइनस बी और बी माइनस सी कॉमन हो गया, ए माइनस बी और बी माइनस सी क्या हो गया, कॉमन आ गया। और अब देखो क्या हो रहा है हमारा, zero one A minus B common हुआ तो ए प्लस बी बच गया, और zero one B minus C common है तो बी प्लस सी बच गया, और वन सी और सी स्क्वायर। अब देखो दो जीरो आ गया हमारा सी वन पर, तो सी वन के अनुदिश प्रसरण कर दो, एक्सपेंड कर दो सी वन पर, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लो, इंग्लिश हिंदी में लिखना है तो सी वन के अनुदिश प्रसरण करने पर या सी वन के अनुदिश विस्तार करने पर, और इंग्लिश में लिखोगे तो expand along C one, expand along C one, है ना। हम हिंदी बता देते हैं और इंग्लिश लिख देते हैं, तो जो हिंदी वाले लोग हैं वो सब हिंदी में अपना लिख लीजिएगा। तो A minus B, B minus C, और ये हो जाएगा जीरो माइनस जीरो, ये देखो प्लस माइनस फिर प्लस वन, और ये अपना रो खत्म, अपना कॉलम खत्म। एक को बी प्लस सी से करो तो बी प्लस सी और माइनस, फिर ए प्लस बी को एक से करो तो ए प्लस बी, ऐसे आ गया, ठीक है। तो यहाँ से देखो क्या आ रहा है, बी और बी कैंसिल हो गया, तो क्या बचा यहाँ से, A minus B, B minus C और यहाँ से C minus A, C minus A, और ये क्या है तुम्हारा R H S, R H S, ये हमारा प्रूव्ड हो गया, ठीक है बच्चों। आर एच एस या यही लिख लो, एल एच एस तुम लोगों ने माना नहीं था तो यही प्रूफ करना था, A minus B, B minus C, तो आर एच एस नहीं भी लिखोगे तो बस सीधा लिख दो प्रूफ्ड, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एक। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, इसको सिद्ध करना है कि ये क्या हमारा जीरो है। तो सॉल्यूशन क्या है हमारे पास, L H S, L H S A minus B, B minus C, C minus A, B minus C, C minus A, A minus B, C minus A, A minus B, B minus C. यहाँ पर देखो क्या है हमारा R one R two R three, यहाँ देखने से ही लग रहा है अगर तीनों को जोड़ दो तो ये ए इस ए को काट देगा, ये बी इस बी को काट देगा, ये सी इस सी को काट देगा। वही हाल यहाँ भी, वही हाल यहाँ पे है। तो क्या अप्लाई कर लेंगे हम लोग यहाँ पर, अप्लाई है ना, R one, R one plus R two plus R three, R one R two R three को जोड़ने पर, ठीक है, इस सबको हम लोग जोड़ लेंगे, R one R two R three सबको क्या करेंगे, जोड़ लेंगे, ठीक ना। तो जोड़ लो तो देखो क्या आ रहा है, जैसे ही जोड़ेंगे R one plus R two plus R three, तो ए ए कट जाएगा, बी बी कट जाएगा, सी सी कट के जीरो हो गया। यहाँ से भी बी बी कटा, सी सी कटा, ए ए, तीनों को जोड़ रहे हैं ये भी जीरो हो गया, तीनों को कट रहे हैं ये भी जीरो हो गया, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा एक रो ही जीरो हो गया, तो आंसर भी जीरो हो जाएगा इसका। तो B minus C, C minus A, A minus B, ठीक है, और C minus A, A minus B और बी माइनस सी हो गया। तो अभी देखो पूरा का पूरा एक रो जब जीरो हो गया, इसका उत्तर भी क्या हो जाएगा, zero, equals to R H S proved. समझ में आ गया ऐसा, ठीक है। तुम चाहो तो लिख के भी दिखा के काट सकते हो, A minus B plus B minus C plus C minus A करके काट के दिखा दो जीरो, यहाँ भी यहाँ भी वही काम कर सकते हो, या डायरेक्ट ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है। चलो अगले प्रश्न पर चलते हैं। तीन नंबर देखो, ये साबित करना है। क्या है तुम्हारा सोल्यूशन? एल एच एस देखो हमारे पास क्या डिटर्मिनेंट है, एल एच एस हमारे पास है एक एक एक, A B C, B C C A A B. तो यहाँ पर भी देखो एक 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 है, तो जीरो बनाना है, तो क्या करेंगे हम लोग, जीरो बनाना है तो हम लोग क्या करेंगे, सी वन में सी टू को घटा देते हैं, अप्लाई कर लेते हैं, apply C one, C one minus C two, C one में सी टू घटा देंगे जीरो आ जाएगा। फिर C two minus C three, then उसके बाद सी टू में सी थ्री घटा दो, C two minus C three, ठीक है, है ना। तो यहाँ से क्या हो गया हमारा, सी वन में सी टू घटा रहे हैं, एक में एक गया, कितना बचा जीरो, यहाँ क्या बचा ए माइनस बी, और यहाँ क्या बचा B C minus C A, तो B C minus C A, यहाँ पे एक में एक गया, क्या बचा जीरो, बी माइनस सी, और यहाँ C A minus A B, तो C A minus A B, फिर ये बच रहा है वन सी ए बी, ऐसा, ठीक है, इस टाइप का। तो यहीं पर देख लो क्या हो रहा है हमारा, ज़ीरो ए माइनस बी, यहाँ से देखो सी कॉमन निकालेंगे तो बी माइनस ए आएगा, तो हम लोग माइनस सी कॉमन निकाल लेते हैं, तो ए माइनस बी आ गया। यहाँ से जीरो बी माइनस सी, यहाँ से ए कॉमन निकालेंगे सी माइनस बी आएगा, तो माइनस ए कॉमन निकाल लो, तो बी माइनस सी आ जाएगा, ठीक है, और ये आ रहा है वन सी ए बी, ऐसा। तो अब देखो यहाँ से सी वन से A minus B, C two से बी माइनस सी कॉमन लेने पर, taking common, taking common A minus B from C one and B minus C from C two, C one से ए माइनस बी और सी टू से बी माइनस सी कॉमन लेने पर, तो यहाँ से ए माइनस बी हमारा कॉमन आ गया, यहाँ से बी माइनस सी हमारा कॉमन आ गया और ये बचा जीरो वन और यहाँ माइनस सी, यहाँ बचा जीरो वन माइनस ए और वन सी ए बी। अब क्या कर लो, यहाँ पर आर वन पर एक्सपेंड कर लो, आर वन के अनुदिश प्रसरण करने पर expand along, expand along R one, R one पर एक्सपेंड कर लो तो ये आ जाएगा हमारा ए माइनस बी, आ जाएगा B minus C, zero minus zero plus one, ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, माइनस ए गुना वन माइनस ए, फिर माइनस माइनस सी गुना माइनस वन माइनस सी, तो माइनस माइनस प्लस सी। तो क्या आ गया आप देखो, यहाँ से, यहाँ से आ गया ए माइनस बी, यहाँ से आ गया बी माइनस सी और ये C minus A, C minus A, और यही हमारा क्या है, आर एच एस प्रूफ हो गया हमारा। ये ये था हमारा क्वेश्चन नंबर तीन। ठीक है, चलो अगले प्रश्न पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार कहता है सॉल्व फॉर एक्स, एक्स के लिए हल करना है। तो सॉल्यूशन इधर बना लिख लेते हैं। सॉल्यूशन क्या है हमारे पास, तीन प्लस एक्स पाँच दो एक सात प्लस एक्स छः दो पाँच तीन प्लस एक्स, ठीक है, और ऐसा इक्वल टू कितना है, ज़ीरो है। ठीक है बच्चों, तो इसको हम लोगों को क्या करना है, सॉल्व करना है। तो अब देखो, अगर हम लोग जोड़ के देखो क्या कुछ कुछ मिलता है हम लोगों को यहाँ पे, अगर कुछ मिल जाए तो ठीक है, नहीं तब तो फिर हम लोग इसको सीधा सीधा एक्सपेंड भी कर सकते हैं हम लोग। ठीक है, तो देखते हैं क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारा। देखो तो अगर हम लोग इसको इसमें कर लें, इसमें इसको माइनस करो, इसमें इसको माइनस करो, आर वन में आर टू, ये देखो ये पाँच है, यहाँ भी पाँच है, तो पाँच में पाँच घट के जीरो हो सकता है ना, ऐसे सोचो सोचो थोड़ा सा, तो एक जीरो आ रहा है हमारा। जीरो कोशिश करना है बनाने का, तो अप्लाई कर लेना है यहाँ से हम लोगों को, apply R one, R one minus R three apply कर लिए, तो क्या बचा हमारे पास, इसमें इसको घटाओ तो तीन प्लस एक्स माइनस दो, तो तीन में दो गया एक बचा, तो यहाँ बचा एक प्लस एक्स, पाँच में पाँच गया क्या बचा जीरो, और दो माइनस तीन माइनस एक्स, तो दो माइनस तीन माइनस एक और माइनस एक्स, तो ये माइनस एक माइनस एक्स हो गया, ठीक है, और ये जीरो इधर एक सात जोड़ एक्स हो रहा है और ये छः हो रहा है, दो पाँच हो रहा है और तीन जोड़ एक्स हो रहा है। तो देखो तो यहाँ पे, यहाँ पर अगर माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये भी वन प्लस एक्स है, ये भी वन प्लस एक्स है, तो आर वन से वन प्लस एक्स कॉमन लेने पर, ठीक है, तो taking common Taking common one plus x from R one, from R one, तो ये हो गया वन प्लस एक्स, कॉमन ले लिया यहाँ से, तो यहाँ बचा वन, यहाँ बचा जीरो, यहाँ बचा माइनस वन, यहाँ बचा एक और सात प्लस एक्स, और यहाँ पर बचा छः, और यहाँ बचा दो, यहाँ बचा पाँच, यहाँ बचा तीन प्लस एक्स बराबर ज़ीरो। ठीक है। अच्छा अब हम लोग क्या कर सकते हैं, अच्छा इससे ज़्यादा अच्छा था ना कि इस दोनों को अगर एक बार जोड़ देते तो और दो ठो जीरो हो जाता ना, इसको और इसको दोनों को जोड़ लेते हैं, प्लस माइनस वाला है, जोड़ ही लो भाई, काहे के लिए यहाँ पे कॉमन अभी नहीं लेना है, जोड़ ही लो, आसान हो जाएगा थोड़ा और। ठीक है, तो यहाँ से जोड़ लेते हैं, तो apply C one, C one plus C three apply कर लेते हैं। तो क्या आ रहा है यहाँ पे, देखो ध्यान से, जोड़ रहे हैं इसको और इसको जोड़ रहे हैं, तो one minus one zero, x minus x ये भी जीरो हो गया। इस दोनों को जोड़ो, छः दो कितना आ रहा है, आठ आ गया, और इस दोनों को जोड़ो, दो प्लस तीन जोड़ो एक्स तो क्या हो गया, पाँच प्लस एक्स आ गया, ये जीरो, सात प्लस एक्स है और ये पाँच, और ये माइनस कॉमन ले लो, वन प्लस एक्स है और छः और तीन प्लस एक्स है ना, बराबर जीरो, तो ये भी बराबर जीरो है। अच्छा अब देखो क्या हो रहा है, अब आर वन पर एक्सपेंड कर दो, expand along R one, expand along R one, R one पर एक्सपेंड करते हैं, आर वन के अनुदिश प्रसरण करने पर, तो माइनस प्लस यहाँ से प्लस माइनस प्लस, तो प्लस जीरो माइनस जीरो और प्लस माइनस माइनस हो जाएगा वन प्लस एक्स। और अब देखो क्या क्या चाहिए अपने को, इसको इसके ये ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, तो आठ सात जोड़ एक्स और पाँच जोड़ एक्स और पाँच बराबर जीरो। ठीक है, तो यहाँ से क्या हो गया, माइनस वन प्लस एक्स, और इसको आठ पंचे चालीस और माइनस इसको सॉल्व करो, इसको मल्टीप्लाई करो, पाँच गुना सात पचे पैंतीस, ऐसे ना इसको आसान से मल्टीप्लाई, एक्स गुना एक्स एक्स स्क्वायर हो गया, सात पाँच बारह एक्स हो जाएगा और सात पचे पैंतीस हो जाएगा बराबर जीरो, ऐसा हो गया हमारा। ठीक है, इसको हम जल्दी से गुना कर दिए, एक्स गुना एक्स एक्स स्क्वायर, सात पाँच बारह एक्स और सात पचे पैंतीस, या फिर तुम लिख के गुना करके देखना यही आएगा। ठीक है, तो ये हो गया तुम्हारा माइनस वन प्लस एक्स और चालीस में पैंतीस गया पाँच, माइनस एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स बराबर जीरो। ठीक है, तो ये हो गया तुम्हारा। अच्छा अब देखो क्या आ रहा है हमारे पास, कुछ गड़बड़ तो नहीं हुआ है मेरा, ओ सॉरी, यहाँ से एक और छः जो है ये दोनों जुड़ के सात आएगा भाई, ये सात आएगा, गलती हो गया हमसे। तो यहाँ भी क्या आ जाएगा सात, और सात पचे ये क्या आ जाएगा पैंतीस। तो जब ये पैंतीस आ गया तो ये पैंतीस और ये पैंतीस कट गया, क्या बचा माइनस एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स। तो अभी देखो यहाँ से माइनस वन प्लस एक्स और गुना माइनस एक्स कॉमन निकालो तो एक्स प्लस बारह बराबर जीरो। तो यहाँ से क्या हो गया एक्स वन प्लस एक्स और एक्स प्लस बारह बराबर ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ से x का मान कितना कितना आ रहा है, एक तो जीरो आ गया, माइनस एक आ गया और माइनस बारह आ गया, यही हमारा उत्तर हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो ये थोड़ा ध्यान से देख लेना आप लोग। यह था हमारा क्वेश्चन नंबर चार, ठीक है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Find the area of triangle whose vertices are, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है जिसका ये वर्टिसेस दिया हुआ है, ठीक है। तो सॉल्यूशन गिवन दिया हुआ है, vertices of triangle are, vertices of triangle are क्या क्या है, एक दो, दो तीन, तीन दो। तो this implies area of triangle equals to modulus of one by two, और देखो ध्यान से एक दो, एक दो, तीन दो, ये दो तीन है ना, ये दो तीन तीन दो दे दो और यहाँ एक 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 डाल दो, ये हो जाएगा, ठीक है। ये पॉइंट डाल के एक एक डाल दो इस तरह से। तो ये क्या हो जाएगा तुम्हारा mod of, mod of one by two, और इसको एक्सपेंड कर लो किसी पर, किसी पर एक्सपेंड कर लो, वन, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, तीन माइनस दो माइनस दो, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, दो माइनस दो प्लस तीन, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, दो माइनस तीन। देखो तो ये क्या आ रहा है मॉड ऑफ, तो मॉड का सिंबल दे देते हैं एक बटे दो, और अंदर में एक गुना एक माइनस दो गुना जीरो प्लस तीन गुना माइनस एक, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो गया मॉडुलस एक बटे दो एक माइनस तीन, ये मॉडुलस है, ये ब्रैकेट है, तो मॉडुलस एक बटे दो गुना माइनस दो कट के एक आ गया, तो मोड के अंदर कितना आ रहा है माइनस एक, तो बाहर आ जाएगा एक, ठीक है। इसको बोल देंगे एक स्क्वायर यूनिट, ठीक है, वन स्क्वायर यूनिट, तो यूनिट वन स्क्वायर यूनिट ऐसे लेते हैं, स्क्वायर यूनिट्स, ठीक है। ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है बच्चों। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो, ए इक्वल टू एक मैट्रिक्स दिया हुआ है, इसका एडजॉइंट निकालना है, ठीक है। तो सॉल्यूशन देखो, ए क्या है तुम्हारे पास, ए है तुम्हारे पास one minus two four zero two one minus four five three, ठीक है, ये है तुम्हारे पास ए। तो एडजॉइंट ए निकालना है तो सबसे पहले इसका क्या करना होगा, एडजॉइंट ए निकालने के लिए आ, हम लोगों को कोफैक्टर निकालना होगा। तो कोफैक्टर कहने का मतलब ए वन वन, और याद रखना देखो रो रो का कोफैक्टर निकाल रहे हैं, कॉलम में लिख रहे हैं A one one, A one two, A one three. इस तरह बनाने से क्या फ़ायदा होता है कि कभी गलती नहीं होता है, ठीक है, हमको ट्रांसपोज करने की ज़रूरत ही नहीं होती है। ए टू वन दूसरा रो को दूसरा रो को कॉलम में लिख रहे हैं, ए टू टू और ए टू थ्री, ऐसा हो गया। और फिर A three one, A three two, A three three, ऐसा हो गया, ठीक है। सबका सिंबल लगा दो, वन वन टू, दोनों का सम, दोनों का जोड़ अगर इवन हो ऑड हो तो प्लस लग, लिखना है, दोनों का सम अगर ऑड हो तो माइनस लिखना है। तो एक एक दो सम संख्या हो गया प्लस, एक दो तीन विषम संख्या माइनस, एक तीन चार सम संख्या प्लस, दो एक तीन विषम संख्या माइनस, दो दो चार सम संख्या प्लस, प्लस में छोड़ देते हैं कुछ नहीं लिखते हैं, तीन दो पाँच विषम संख्या माइनस, तीन एक चार सम संख्या प्लस, तीन दो पाँच माइनस और तीन तीन छः प्लस हो गया, ठीक है। अब देखो ए वन वन, अपना रो और अपना कॉलम खत्म करो, यहाँ से तीन दूनी छः माइनस पाँच, तो छः माइनस पाँच बराबर कितना आ गया एक। फिर देखो एक दो, ये है एक दो, ये अपना रो और अपना कॉलम खत्म, जीरो गुना तीन जीरो है ना, अपना रो अपना कॉलम खत्म, जीरो गुना दो जीरो, जीरो गुना तीन जीरो, माइनस एक गुना माइनस चार, तो एक गुना माइनस चार माइनस चार तो माइनस माइनस प्लस चार, तो ये हो गया यहाँ से माइनस चार। अब क्या है तुम्हारा एक तीन है, एक तीन ये रहा, एक तीन ये रहा, ये रो खत्म ये कॉलम खत्म, जीरो गुना पाँच जीरो माइनस दो गुना माइनस चार माइनस आठ, तो माइनस माइनस प्लस आठ, तो जीरो प्लस आठ कितना हो गया आठ हो गया, ठीक है। तो ये हम लोग यहाँ तक आठ आ गया। अब देखो टू वन, ये है टू वन, ये रो खत्म ये कॉलम खत्म, माइनस दो गुना तीन माइनस छः, अब माइनस देखो ये रो और ये कॉलम खत्म हुआ है, चार गुना पाँच बीस, तो कितना आ गया माइनस छब्बीस, तो ये प्लस छब्बीस हो गया है ना, माइनस माइनस प्लस छब्बीस हो गया। फिर देखो दो दो, ये दो दो, ये रो खत्म ये कॉलम खत्म, एक गुना तीन तीन और माइनस यहाँ तीन हो गया, अब माइनस देखो यहाँ से दो दो था, ये रो खत्म ये कॉलम खत्म, तीन गुना एक तीन और चार गुना माइनस चार माइनस सोलह, तो माइनस माइनस प्लस सोलह, तो सोलह तीन कितना हो गया उन्नीस हो गया, ठीक है, ये सोलह है। अब उसी तरह तुम्हारा यहाँ देख लो माइनस दो तीन, दो तीन ये है, ये रो खत्म ये कॉलम खत्म, एक गुना पाँच पाँच माइनस माइनस दो गुना माइनस चार माइनस माइनस प्लस आठ, तो पाँच माइनस आठ हो गया माइनस तीन, तो माइनस माइनस प्लस तीन, ठीक है, ऐसा हो गया। अब देखो यहाँ थ्री वन चल रहा है, तो थ्री वन ये रहा, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, माइनस दो और प्लस चार दूनी आठ है, तो माइनस दो माइनस आठ, तो माइनस दो माइनस आठ, तो क्या हो गया तुम्हारा माइनस दस। फिर तीन दो, ये रहा तीन दो, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, एक माइनस जीरो, तो एक माइनस जीरो कितना आ गया माइनस एक, और तीन तीन ये रहा, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, इसको इससे दो माइनस जीरो, तो दो माइनस जीरो कितना आ गया दो हो गया, ठीक है। तो this implies adjoint A equals to, this implies adjoint A equals to एक छब्बीस माइनस दस माइनस चार उन्नीस माइनस एक आठ तीन और दो, ये रहा हमारा आंसर, ठीक है बच्चों। तो यही हमारा आंसर है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर छः। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सात। तो यहाँ पर दिया ए बराबर दिया है, वेरीफाई करना है हमको, ए गुना एडजॉइंट ए बराबर एडजॉइंट ए गुना ए बराबर डिटर्मिनेंट ए आई। तो सोल्यूशन सबसे पहले ए है हमारे पास, तो देखो ए है हमारे पास दो तीन चार आठ। तो सबसे पहले क्या करना है इसका, तो दिस इम्प्लाइज इसका डिटर्मिनेंट निकालना है, ठीक है, इसका डिटर्मिनेंट निकालना है। तो डिटर्मिनेंट ए क्या हो जाएगा, डिटर्मिनेंट दो तीन चार आठ, तो यहाँ से हो गया आठ दूनी सोलह, अब माइनस तीन चौके बारह, सोलह में बारह का कितना बचा चार। चलो ये तो डिटर्मिनेंट ए हो गया। अब एडजॉइंट ए निकालना है, उसके लिए cofactor A one one A one two A two one A two two. देखना रो रो का कोफैक्टर कॉलम में लिखते हैं, इससे हमको डिटर्मिनेंट एडजॉइंट निकालना बहुत आसान होता है। वन वन टू प्लस हो जाएगा, वन टू थ्री विषम संख्या माइनस थ्री वन दो एक तीन, दो एक तीन टू वन थ्री विषम संख्या माइनस। अब देखो वन वन ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, क्या बचा आठ, वन टू ये ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, कितना बचा चार, ये टू वन ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, कितना बचा तीन, और टू टू आठ है, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, कितना बचा दो, ठीक है। तो दिस इम्प्लाइज एडजॉइंट ए जो हो गया हमारा, एडजॉइंट ए बराबर आठ माइनस तीन माइनस चार और दो, ये एडजॉइंट ए हो गया। ठीक है बच्चों, तो ये एडजॉइंट ए आ गया। तो अब हम लोग इसका गुना कर लेते हैं। देखो नौ, अब ए गुना एडजॉइंट ए, तो ए है हमारे पास दो तीन चार आठ और गुना एडजॉइंट ए आठ माइनस तीन माइनस चार दो। चलो गुना कर लेते हैं इसको हम लोग। देखो क्या मिलेगा, पहला रो पहला कॉलम दो अट्ठे सोलह प्लस तीन गुना चार बारह माइनस बारह, ठीक है। फिर पहला रो दूसरा कॉलम दो गुना माइनस तीन माइनस छः और तीन गुना दो प्लस छः। अभी दूसरा रो पहला कॉलम चार अट्ठे बत्तीस और माइनस आठ चौके बत्तीस। फिर दूसरा रो दूसरा कॉलम चार गुना माइनस तीन माइनस बारह और आठ गुना दो सोलह, ठीक है। तो क्या हो गया ये तुम्हारा, देखो तो, तो दिस इम्प्लाइज ए गुना एडजॉइंट ए, ए गुना एडजॉइंट ए इक्वल्स टू सोलह में बारह गया कितना बचा चार, माइनस छः प्लस क्या हो गया ज़ीरो, बत्तीस में बत्तीस गया जीरो और चार सोलह में बारह गया फिर से चार, ठीक है। और इसी से क्या कर लेना है, चार कॉमन निकाल लेना है, तो बचा वन जीरो जीरो वन। तो यहाँ से क्या आया तुम्हारा ए इक्वल्स टू चार आई, और चार देखो क्या है हमारा डिटर्मिनेंट ए है ना, डिटर्मिनेंट है, तो यहीं पे देख लो दिस इम्प्लाइज डिटर्मिनेंट ए हमारा चार था है ना, चार, तो डिटर्मिनेंट तो ये हो गया तुम्हारा ए गुना एडजॉइंट ए बराबर डिटर्मिनेंट ए, चार डिटर्मिनेंट ए हो गया और ये आई हो गया। इसको ले लेते हैं इक्वेशन वन एंड फिर से अब एडजॉइंट ए गुना ए कर लेते हैं, एडजॉइंट ए गुना ए, तो एडजॉइंट ए क्या है हमारा, एडजॉइंट है आठ माइनस तीन, आठ माइनस तीन माइनस चार दो, और ए, ए क्या है हमारा, ए है देखो हमारा दो तीन चार आठ, दो तीन चार आठ, तो दो तीन चार आठ, और अब इसको गुना कर लेते हैं हम लोग। देखो गुना क्या हो जाएगा, आठ दूनी सोलह माइनस तीन गुना चार माइनस बारह, आठ तिया चौबीस माइनस तीन गुना आठ माइनस चौबीस, ठीक है। फिर माइनस चार गुना दो माइनस आठ और दो गुना चार प्लस आठ माइनस चार गुना तीन माइनस बारह और दो गुना आठ सोलह। तो इस तरह से देखो क्या हो गया, दिस इम्प्लाइज एडजॉइंट ए गुना ए, और ये हो गया तुम्हारा सोलह में बारह गया चार, चौबीस में चौबीस गया जीरो, आठ में आठ गया जीरो और ये चार। यहाँ से भी चार कॉमन निकाल लो तो क्या बच रहा है, वन जीरो जीरो वन। और अब ये देखो क्या हो गया तुम्हारा, एडजॉइंट ए गुना ए इक्वल टू चार क्या है हमारा डिटर्मिनेंट ए, और ये क्या है हमारा आई, ये है हमारा नंबर टू। तो from one and two, from one and two, from one and two, एक और दो से वी गेट क्या होगा, A into adjoint A equals to adjoint A into A बराबर डिटर्मिनेंट ए आई, और ये हमारा प्रूफ हो गया। ठीक है, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सात। चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, find inverse of a matrix. इसका क्या करना है, इनवर्स निकालना है। ठीक है, तो देखो सॉल्यूशन ए बराबर क्या है हमारे पास, एक माइनस एक दो, तीन जीरो माइनस दो, एक जीरो तीन, और इसका क्या करना है, इनवर्स निकालना है। ठीक है, तो चलो देखो इसका इनवर्स निकालने के लिए सबसे पहले हम लोगों को इसका क्या करना है, डिटर्मिनेंट निकालना है। तो एक माइनस एक दो, तीन जीरो माइनस दो, एक जीरो तीन। ठीक है, और इसको ना देखो तो दो जीरो दिख रहा है सी टू पर, तो expand along C two, expand along C two, तो सी टू पर एक घुमाओ, इसको एक्सपेंड कर लो तो क्या हो गया, देखो ये प्लस ये माइनस, तो माइनस यहाँ का, यहाँ का साइन होगा प्लस, यहाँ माइनस, तो माइनस माइनस प्लस वन। अब ये अपना रो और अपना कॉलम, ये अपना रो और अपना कॉलम डिलीट करेगा, तो थ्री इंटू थ्री, तीन तिहाई नौ, और माइनस माइनस दो गुना एक, माइनस दो तो माइनस माइनस प्लस दो, और फिर फिर ये प्लस माइनस था, प्लस फिर माइनस, तो माइनस जीरो प्लस जीरो, कोई फर्क नहीं पड़ा, नौ दो ग्यारह, तो डिटर्मिनेंट तुम्हारा एक बार ग्यारह आ गया। ठीक है, अब इसका एडजॉइंट निकालना है, तो एडजॉइंट निकालने के लिए क्या करना है, इस सब का कोफैक्टर निकालते हैं। तो कोफैक्टर निकाल लेते हैं हम लोग यहाँ से, देखो ध्यान से, A one one, A one two, A one three, ठीक है, A two one, A two two, A two three, ये हो गया, और फिर A three one, A three two, A three three, सबका साइन दे दो। तो वन वन, ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, देखो वन टू थ्री माइनस, ये टू टू है ना, प्लस, और ये फिर माइनस, थ्री वन प्लस, ये माइनस, फिर प्लस। अब देखो वन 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 वन, ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, जीरो माइनस जीरो तो जीरो हो गया। फिर वन टू, ये ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, यहाँ से तीन तिहाई नौ, यहाँ से ले लो वन टू, ये ख़त्म, तीन तिहाई नौ माइनस माइनस प्लस दो, तो कितना आ गया माइनस ग्यारह। वन थ्री वन थ्री, ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, जीरो माइनस जीरो, ये भी क्या हो गया जीरो। अब ये टू वन है, टू वन ये ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, माइनस थ्री माइनस जीरो तो माइनस थ्री आ गया, तो माइनस थ्री तो minus minus plus three, two two ये ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, तीन माइनस दो, तीन माइनस दो तो तीन माइनस दो क्या हो गया एक, टू थ्री ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, zero minus minus plus one तो जीरो प्लस वन तो ये हो गया तुम्हारा माइनस वन। अब थ्री वन ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, दो माइनस जीरो दो आ गया, ठीक है। थ्री टू ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, माइनस दो माइनस छः तो माइनस, यहाँ से देखो माइनस दो माइनस छः माइनस आठ माइनस माइनस हो गया प्लस आठ, थ्री थ्री ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, जीरो माइनस माइनस प्लस तीन तो हो गया तीन। तो एडजॉइंट ए कितना आ गया हमारा, एडजॉइंट ए आ गया हमारा जीरो माइनस ग्यारह जीरो तीन एक माइनस एक, ये आ गया दो आठ तीन ऐसा। अब हमारे पास डिटर्मिनेंट ए भी एडजॉइंट ए भी है, तो since A inverse equals to one by determinant A into adjoint A, तो वन बाई इलेवन और एडजॉइंट ए क्या है तुम्हारा zero three two minus eleven one eight zero minus one और थ्री। ठीक है बच्चों, तो यही जो है हमारा आंसर हो जाएगा ए इनवर्स का। ठीक है, तो ये हमारा ए इनवर्स हो गया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। क्या कह रहा है हमारे पास यहाँ पर, मैट्रिक्स ए दिया हुआ है तुम्हारे पास, satisfy the equation this, find A inverse. ठीक है, तो देखो solution given A equals to क्या है हमारा, A equals to Minus eight five two four ये दिया हुआ है, minus eight five two four and ठीक है, ए सेटिस्फाई, ए मैट्रिक्स बोल सकते हैं, A satisfy, A satisfies x square plus four x minus forty two equals to zero. अगर इसको सेटिस्फाई करता है इसका मतलब क्या हो गया तुम्हारा, A square plus four A minus forty two I लग जाएगा इक्वल्स टू ज़ीरो। और अब देखो अपने को क्या करना है, ए इनवर्स निकालना है। क्या निकालना है, ए इनवर्स निकालना है, ठीक है। तो हम लोग को क्या करते हैं, post multiplying both side by, दोनों तरफ बाद में ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं। Post multiplying multiplying both sides both sides by A inverse, A inverse से दोनों तरफ पोस्ट मल्टीप्लाई कर लो, तो क्या आ जाएगा हमारा, A square into A inverse plus four A into A inverse minus forty two I into A inverse equal to zero matrix into A inverse. तो यहाँ से क्या हो गया, ए का पावर टू और तो ये ए आ जाएगा plus four A A inverse I आ गया और ये आ गया minus forty two A into I into A inverse, A inverse आ गया इक्वल टू ज़ीरो मैट्रिक्स हो गया, ठीक है। तो यहाँ से देखो A plus four I equals to forty two A inverse आ रहा है, ठीक है। अब ए के जगह ए का वैल्यू रख लेते हैं। ए का वैल्यू देखो क्या है हमारे पास, माइनस आठ पाँच दो चार, माइनस आठ पाँच दो चार ऐसा है, प्लस फोर आई के जगह वन जीरो जीरो वन और equals to forty two A inverse हो गया, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो गया, minus eight five two four plus चार से मल्टीप्लाई करो फोर जीरो जीरो फोर और ये है तुम्हारा फोर्टी टू ए इनवर्स। तो यहाँ से देखो क्या आ रहा है, माइनस आठ प्लस चार माइनस चार पाँच प्लस जीरो पाँच दो प्लस जीरो दो और चार चार आठ, फोर्टी टू ए इनवर्स। और यहाँ से देखो ए इनवर्स क्या आ गया हमारा, ए इनवर्स बराबर फोर्टी टू इधर आ जाएगा तो one by forty two minus चार पाँच और दो आठ, ठीक है बच्चों। तो यही हमारा जो है आंसर हो गया।
तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर नौ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, देखो क्या है हमारा, इफ ए इक्वल टू दिया हुआ है सो दैट दिखाना है अपने को adjoint A equal to three dash three A dash. तो सोल्यूशन देखो ए क्या दिया हुआ है हमारे पास, ए दिया हुआ है minus one minus two minus two, ठीक है, टू वन माइनस टू, ठीक है, और टू माइनस टू वन ऐसा दिया हुआ है, है ना, ये दिया हुआ है हमारे पास। अच्छा आ, अब देखो क्या है हमारे पास, then A dash, A dash क्या होगा, रो जो है कॉलम बन जाएगा, तो माइनस एक माइनस दो माइनस दो, ठीक है, दो एक माइनस दो, और तीसरा रो तीसरा कॉलम दो माइनस दो एक, तीसरा रो क्या हो गया, तीसरा कॉलम बन गया, ठीक है, तीसरा रो तीसरा कॉलम बन गया। अब चलो इसका एडजॉइंट निकालने के लिए कोफैक्टर निकालते हैं, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two और ए थ्री थ्री। तो वन वन देखो इस दोनों का सम, इस दोनों का जोड़ दो हो रहा है, सम संख्या प्लस एक दो तीन आ रहा है विषम संख्या माइनस एक तीन चार आ रहा है सम संख्या प्लस दो एक तीन आ रहा है विषम संख्या माइनस दो दो चार आ रहा है सम संख्या प्लस दो तीन पाँच विषम संख्या माइनस तीन एक चार सम संख्या प्लस तीन दो पाँच विषम संख्या माइनस तीन तीन छः सम संख्या प्लस। अब देखो यहाँ एक एक, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, एक गुना एक एक, एक गुना एक एक और माइनस माइनस दो गुना माइनस दो तो माइनस माइनस प्लस चार, तो क्या आ गया हमारा एक माइनस चार माइनस तीन आ गया, ठीक है। अब एक दो ये रहा, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, एक गुना दो दो, एक गुना दो दो माइनस माइनस दो गुना दो माइनस चार, तो दो माइनस माइनस चार तो माइनस माइनस प्लस चार माइनस छः हो गया तुम्हारा, ठीक है। फिर एक तीन, एक तीन ये है, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, माइनस दो गुना दो माइनस चार और माइनस दो, तो ये भी हो गया माइनस छः, तो पहला हो गया। फिर दो एक, ये रो खत्म, ये रो खत्म, ठीक है, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, एक गुना माइनस दो तो माइनस दो और माइनस दो दो गुना दो चार, माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ से माइनस माइनस प्लस चार, तो यहाँ माइनस चार हो गया, तो माइनस छः प्लस, तो ये हो गया छः। ठीक है, अब दो दो, ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, एक गुना माइनस एक माइनस एक, और यहाँ से माइनस एक प्लस चार, तो माइनस एक प्लस चार तो हो गया तीन, दो तीन, ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, दो अब प्लस चार, दो प्लस चार तो कितना आया माइनस छः, फिर तीन एक, तीन एक, ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, माइनस माइनस प्लस चार प्लस दो, चार प्लस दो कितना आ गया छः, तीन दो, ये रहा, ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, दो माइनस माइनस प्लस चार, दो प्लस चार कितना आ गया माइनस छः, तीन तीन, तो ये ख़त्म, ये ख़त्म, माइनस एक प्लस चार, माइनस एक प्लस चार तो कितना आ गया तीन। ठीक है, तो this implies adjoint A, adjoint A बराबर, बस इसको लिख लेना है, माइनस तीन माइनस छः माइनस छः, छः तीन माइनस छः, छः माइनस छः और तीन। ठीक है, अच्छा सबसे देखो दिस इम्प्लाइज एडजॉइंट ए बराबर, सब में तीन है कॉमन निकाल लेते हैं, सब में तीन कॉमन निकालो, तो तीन कॉमन निकला तो यहाँ माइनस एक बचा, यहाँ दो बचा, यहाँ भी दो बचा, यहाँ से तीन कॉमन निकला तो माइनस दो बचा, एक बचा, माइनस दो बचा, यहाँ से तीन कॉमन निकला तो माइनस दो, माइनस दो और एक बचा। ठीक है, और यही चीज़ देखो क्या है हमारे पास, तो this implies adjoint A equals to, adjoint A equals to तीन, और ये वाली चीज़ जो है ए डैश है, ए डैश देखो भाई है minus one two two, minus two one minus two और minus two minus two one, minus two minus two one, तो ये वाली चीज़ ए डैश है, और यही हमको क्या करना था, प्रूफ करना था। ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये है हमारा लॉन्ग क्वेश्चन पाँच मार्क्स का। इफ ए इक्वल इतना, find A inverse and hence solve the system of linear equation. A दिया है, पहले ए इनवर्स निकालना है, तो चलो पहले सॉल्व करके ऐसा कर लेते हैं। ए क्या है हमारे पास, ए है हमारे पास एक दो माइनस तीन, दो तीन दो, तीन माइनस तीन माइनस चार। ठीक है, तो इसका तो सबसे पहले इन्वर्स निकालने के लिए अपने को डिटर्मिनेंट ए चाहिए, तो this implies determinant A equals to, तो एक दो माइनस तीन, दो तीन दो, तीन माइनस तीन माइनस चार। अब इसको एक्सपेंड कर लेते हैं आर वन पर, एक्सपेंड अलोंग आर वन, Expand along R one, किसी पर एक्सपेंड कर सकते थे। तो determinant A equals to one, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, चार गुना तीन माइनस बारह, माइनस दो गुना माइनस तीन माइनस छः, तो माइनस माइनस प्लस छः, माइनस दो, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, माइनस दो गुना चार माइनस आठ माइनस तीन गुना तीन नौ, माइनस आठ तीन गुना दो, यहाँ से देखो ये दो है ना, ये दो, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, माइनस आठ तीन दूना छः, ठीक है, और फिर प्लस थ्री तो प्लस माइनस थ्री माइनस, और ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, माइनस छः माइनस नौ, माइनस छः माइनस नौ, ठीक है, ये आ रहा है तुम्हारा। तो क्या आ गया, this implies determinant A equals to एक गुना माइनस छः माइनस दो गुना माइनस चौदह माइनस तीन गुना माइनस नौ छः पंद्रह, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसका डिटर्मिनेंट निकाल लेंगे, हो जाएगा माइनस छः प्लस चौदह दूनी अट्ठाईस और पंद्रह तिया पैंतालीस, और ये क्या आ गया तुम्हारा माइनस छः प्लस अट्ठाईस, बाईस प्लस पैंतालीस, सिक्सटी सेवन, ठीक है। तो this implies determinant A equals to sixty seven. तो ये जीरो नहीं हुआ, इसका मतलब ए इन्वर्टिबल है, ए का इन्वर्स निकाल सकते हैं, नॉट इक्वल्स टू ज़ीरो। तो this implies A is invertible, invertible. चलो अब ए इन्वर्स निकालते हैं, ठीक है, ये तो हमारा हो गया। अब ए इन्वर्स तो हम लोग इधर निकाल लिए। अब देखो नौ, हम लोग को क्या चाहिए, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three और A three one, A three two, A three three. सबका सिन साइन दे दो तो एक एक दो प्लस हो जाएगा, दो एक तीन माइनस हो जाएगा, एक तीन चार प्लस हो जाएगा, दो एक तीन माइनस हो जाएगा, दो दो चार प्लस हो जाएगा, तीन दो पाँच माइनस हो जाएगा, तीन एक चार प्लस, तीन दो पाँच माइनस, तीन तीन छः प्लस। अब चलो सबका हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, निकालते हैं, यहीं से देख के निकाल सकते हैं। वन वन, ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, माइनस बारह, माइनस बारह प्लस छः, तो माइनस बारह प्लस छः तो कितना आ गया, माइनस छः आ गया। चलो फिर वन टू देख लेते हैं, ये वन टू है तो ये वन टू, ये ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, माइनस आठ माइनस छः तो माइनस चौदह, तो माइनस चौदह तो माइनस माइनस प्लस चौदह हो गया। फिर हम लोग वन थ्री देख लेते हैं, ये ये रो ये कॉलम ख़त्म, माइनस छः माइनस नौ, माइनस छः माइनस नौ, तो माइनस छः और माइनस नौ माइनस पंद्रह हो गया। ठीक है, अब दो एक, दो एक ये रो, दो एक ये कॉलम, ये ख़त्म, तो माइनस आठ माइनस नौ, माइनस आठ, यहाँ से माइनस आठ माइनस नौ माइनस सत्रह बराबर कितना आ गया, सत्रह आ गया। और दो दो, अब दो दो ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, माइनस चार और प्लस नौ, माइनस चार और माइनस नौ तो माइनस माइनस प्लस नौ तो माइनस चार प्लस नौ तो पाँच बचा, माइनस चार प्लस नौ पाँच बचा। अब देखो तो तीन दो, तीन दो ये एलिमेंट है, ये रो ये कॉलम ख़त्म, माइनस तीन माइनस छः माइनस नौ, तो माइनस नौ तो प्लस नौ हो गया। अब तीन एक, तीन एक ये रहा, तीन एक ये रहा, तो यहाँ से चार प्लस नौ तेरह, चार प्लस नौ तेरह, फिर तीन दो, तीन दो ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, दो प्लस छः आठ, और फिर तीन तीन, ये रो ख़त्म, ये कॉलम ख़त्म, तीन माइनस चार माइनस एक। तो इस तरह से जो हमारा है एडजॉइंट ए, तो दिस इम्प्लाइज एडजॉइंट ए बराबर क्या आ रहा है हमारा, अगर एडजॉइंट ए का बात कर लें तो माइनस छः चौदह माइनस पंद्रह सत्रह पाँच नौ तेरह माइनस आठ माइनस एक। ठीक है, ये पूरा सब यहीं से देख के सब लिख दिए, तो ये हमारा एडजॉइंट ए आ गया। अब ए इनवर्स निकालते हैं, तो चूंकि ए इनवर्स बराबर एक बटे डिटर्मिनेंट ए गुना एडजॉइंट ए, तो बराबर एक बटे डिटर्मिनेंट ए हो गया सिक्सटी सेवन, और एडजॉइंट ए देखो कितना आ रहा है हमारा, माइनस छः चौदह माइनस पंद्रह सत्रह पाँच नौ तेरह माइनस आठ माइनस एक, ये ठीक है। तो ये ए इनवर्स आ गया। अब हमको सॉल्व क्या करना है, इक्वेशन, ये इक्वेशन, इस इक्वेशन को सॉल्व करना है। ठीक है, ये इक्वेशन को सॉल्व करना है।
नौ अगेन अब देखो नौ, अब क्या करना है, हमारे पास जो इक्वेशन है वो क्या है, देखो ध्यान से, x plus two y minus three z बराबर माइनस चार, x plus two y minus three z बराबर माइनस चार, ये है ना, x plus two y minus three z बराबर माइनस चार, two x plus three y plus two z equals to two, two x plus three y plus two z बराबर टू, ये था two x plus three y, two x plus three y plus two z equals to two, सही है। अब अगला three x minus three y minus four z equals to eleven, three x minus three y minus three z बराबर इलेवन, ये था three x minus three y minus four z है ना, four z, four z eleven, ठीक है। तो इसी को हम लोग ना क्या लिख सकते हैं, इसी को मैट्रिक्स के फॉर्म में एक दो माइनस तीन दो तीन दो तीन माइनस तीन माइनस चार, ठीक है। और ये हो गया तुम्हारा एक्स वाई जेड, और ये हो गया तुम्हारा माइनस चार दो ग्यारह, ऐसा, ठीक है। तो ये किस फॉर्म में है, it is in the form of, it is in the form of A x equals to B, A x equals to B, where जहाँ पर ए जो है हमारा वो क्या है, देखो ध्यान से, one two minus three two three two और three minus three minus four, x है हमारा एक्स वाई जेड और बी है हमारा माइनस चार, ये चार है भाई, माइनस चार दो और ग्यारह, ऐसा है, ठीक है। तो देखो ए यहाँ पर जो वन टू माइनस थ्री है, ऊपर में भी देखो ये वही होगा, one two minus three two three two, ऊपर में देखो टू थ्री टू और फिर three minus three minus four, फिर देखो यहाँ पे three minus three minus four है, तो ये तो दोनों के लिए सेम है। अब देखो यहाँ पर तो चूंकि x बराबर क्या होता है ए इनवर्स बी, x बराबर क्या होता है ए इनवर्स बी, तो अब ना हमारे पास ए इनवर्स तो पहले से ही पता है, तो दिस इम्प्लाइज x बराबर ए इनवर्स, ए इनवर्स देखो ऊपर निकालें क्या है, one by sixty seven, one by sixty seven ये x है हमारा, one by sixty seven A inverse देखो क्या है तुम्हारे पास, ए इनवर्स है minus six seventeen thirteen, minus six seventeen thirteen, दूसरा fourteen five minus eight, fourteen five minus eight, फिर तीसरा रो क्या है, minus fifteen nine minus one, minus fifteen nine minus one, ये है हमारे पास ए इनवर्स। और बी क्या है हमारे पास, माइनस फोर टू इलेवन। तो this implies x equals to one by sixty seven. और चलो इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं अब, छः गुना चार चौबीस प्लस सत्रह गुना दो चौंतीस प्लस तेरह गुना ग्यारह वन फोर थ्री, है ना। दूसरा रो, फिर यहाँ पे पहला कॉलम, चौदह गुना चार माइनस छप्पन, पाँच गुना दो प्लस दस माइनस आठ गुना ग्यारह माइनस अट्ठासी, फिर पंद्रह गुना चार साठ प्लस में नौ गुना दो अट्ठारह माइनस एक, तो ये माइनस ग्यारह, ठीक है, ऐसा हो गया। चलो देखो अभी क्या आ रहा है अब हमारा, तो x equal to one by sixty seven और यहाँ से जोड़ लो सबको, तो जोड़ने पे देखो क्या मिलेगा हमको, चार चार आठ तीन ग्यारह के एक हाथ रहा एक, पाँच तीन आठ दो दस के जीरो एक दो सौ एक, ठीक है। फिर यहाँ पर देखो दस इसमें घटा दो तो minus forty six, minus forty six आ गया, तो अस्सी और चालीस एक सौ बीस और छः और आठ चौदह, तो माइनस एक सौ चौंतीस, ठीक है। फिर यहाँ पर देखो इसमें ग्यारह तो सत्रह बच गया, तो सत्रह बच गया, तो यहाँ से कितना आ रहा है, यहाँ से सॉरी सात बचा, अट्ठारह में माइनस ग्यारह तो सात, साठ और सात सड़सठ, सिक्सटी सेवन, ठीक है। और अब देखो यहाँ से क्या हो रहा है, x के जगह पे हम लोग लिख सकते हैं क्या, x y z, x y z, और यहाँ देखो <coughs> 201 को 67 से भागा दो, तीन बार में जाएगा, तीन बार में, और ये फिर दो बार में, और ये एक बार में, तो दिस इम्प्लाइज x का मान आ गया तीन, y का मान आ गया माइनस दो, z का मान आ गया एक, तो ये हमारा आंसर है, ठीक है बच्चों, ये हमारा आंसर है। यह है क्वेश्चन नंबर हमारा लॉन्ग का पहला। चलो चलते हैं लॉन्ग का क्वेश्चन नंबर दो। By using elementary transformation row inverse निकालना है ट्रांसफॉर्मेशन रो ट्रांसफॉर्मेशन से, ठीक है बच्चों। तो मैट्रिक्स में भी हम लोगों ने इस तरह का एक सम बनाया था, फिर से बना लेते हैं। तो ए इक्वल टू कितना है तुम्हारे पास, ए इक्वल टू है दो जीरो माइनस एक, पाँच एक जीरो और जीरो एक तीन। एक्चुअली में क्या है, एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन हम लोग बना चुके थे मैट्रिसेस में। यहाँ भी फिर से दे दिया है तो फिर से बना लेंगे, रो ऑपरेशन लगाना है तो for row operation, for row transformation, तो रो ट्रांसफॉर्मेशन के लिए ए इक्वल्स टू क्या होता है, we know that, we know that, we know that A equals to I A, ठीक है। रो रहेगा तो पहले आई, आई ए, कॉलम रहता तो इस आई को बाद में लिखते हैं। तो यहाँ से क्या हो गया, ए क्या है हमारे पास, दो जीरो माइनस एक पाँच एक जीरो जीरो एक तीन, और आई है हमारे पास one zero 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 one zero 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 one, ये रहा, ठीक है। अच्छा, अब हमको क्या करना है, पहला इसको वन बनाना है, तो इस दोनों को आपस में पहले अदली बदली कर लेते हैं। तो apply R one interchange R two, apply R one interchange R two, R one और आर टू को आपस में जब इंटरचेंज करेंगे तो यहाँ आ जाएगा पाँच एक जीरो दो जीरो माइनस एक जीरो वन थ्री, और यहाँ जीरो, यहाँ पर R one R two zero one zero one zero zero one zero zero, ठीक है, और जीरो जीरो वन, और ये है हमारा ए, ठीक है। अच्छा, अभी इसको वन बनाना है तो इसको दो से गुना करो चार आ जाएगा, इसमें घटा दो, apply R one, R one minus two R two, R one में दो से आर टू को गुना करके घटा देते हैं, तो कितना आ रहा है, पाँच माइनस चार एक, एक माइनस जीरो एक, और जीरो माइनस माइनस प्लस दो, तो यहाँ आ गया दो, नहीं, और यहाँ तो दो जीरो माइनस एक जीरो एक तीन इक्वल्स टू यहाँ पे जीरो माइनस टू वन, और ये तो जीरो रह गया, one zero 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 one, ये है और ये है ए, ठीक है। अगला इसको जीरो बनाना है, इसको जीरो बनाना है, दो से गुना करके घटा दो, इसमें apply, apply R two, R two minus two R, R two minus R one, इसको जीरो बनाना है ना, R two minus two R one, R two में आर वन को दो से गुना करके घटाते हैं हम लोग, तो देखो तो क्या आ रहा है हमारा, ये रहा वन वन टू, और यहाँ पे दो माइनस दो जीरो आया, जीरो माइनस दो तो ये माइनस दो आ रहा है, और माइनस एक आर टू में देखो माइनस एक माइनस दो गुना दो माइनस चार, तो माइनस एक माइनस चार कितना आ गया, माइनस पाँच आ गया। अब जीरो एक तीन ऐसा चल रहा है हमारा। अच्छा अभी यहाँ देखो माइनस दो एक ज़ीरो और R two minus two R one, तो आर टू है दो, अब माइनस दो दूनी चार, तो ये आ गया पाँच, है ना। दो एक हो गया तुम्हारा, अब माइनस दो गुना माइनस दो तो माइनस माइनस प्लस चार एक पाँच, जीरो माइनस टू तो माइनस टू आ गया, ये ज़ीरो है और ये ज़ीरो ज़ीरो और ये क्या है वन है, और यहाँ ए है हमारा, और दिस इम्प्लाइज, अब देखो क्या करना चाहिए। अब अब जो है हमको इस चीज़ को ज़ीरो बनाना है, तो आर वन में आर थ्री माइनस कर देते हैं, apply R one, R one minus R three, ठीक है, R one minus R three, तो क्या आ जाएगा देखो तो, तो one minus zero one, one minus one zero, दो माइनस तीन माइनस एक, zero minus two minus five, zero one three. यहाँ भी R one minus R three कर रहे हैं तो माइनस दो माइनस जीरो माइनस दो, एक माइनस जीरो एक, जीरो माइनस एक माइनस एक, ये रहा ए, और ये है हमारा पाँच माइनस दो जीरो और जीरो जीरो वन, ये रहा। अच्छा अभी इसको वन बनाना है तो तीन से इसमें मल्टीप्लाई करके इसमें घटा देते हैं, ठीक है, तीन में इसमें मल्टीप्लाई करते हैं इसमें, अच्छा सॉरी इसको वन बनाना है तो तीन से मल्टीप्लाई करके इसमें घटाते हैं। हम्म ठीक है, यहाँ से यहाँ पर देखो तो क्या आ रहा है मेरा R two minus two R one ना, तो आर टू क्या है माइनस वन माइनस माइनस, ठीक है ठीक है, चलो तो यहाँ पे हम लोग अप्लाई कर रहे हैं। अब apply R two, R two minus three R three, R two minus three R three, देखो क्या आ रहा है अब हमारा यहाँ पे one zero minus one zero minus two, अच्छा ये प्लस करना है, minus two plus three one आ रहा है, minus five plus nine four आ रहा है। अच्छा अब ज़ीरो वन थ्री है, और यहाँ पर देखो अब हमारा क्या आ रहा है, आर वन को minus two one minus one, R two plus three R three तो पाँच ही रहा, माइनस दो रहा, जीरो प्लस थ्री तो ये थ्री हो गया, और ये आ रहा है जीरो जीरो और वन, ये हमारा ए है। ठीक है, अब देखो इसको जीरो करना है तो आर थ्री में आर टू माइनस कर रहे हैं, apply apply R two R three R three R three minus R two. भाई बस इसमें प्लस माइनस करके इसको आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनाना है, बस यही काम यहाँ पे देखना है। तो क्या हो गया, one zero minus one zero one और फोर, और यहाँ देखो R three minus R two zero one minus one zero और three minus four minus one ये आ रहा है। ठीक है, और इक्वल्स टू देखो यहाँ पे minus two one minus one five minus two three और R three minus R two zero minus five तो minus five zero minus minus plus two और वन माइनस थ्री माइनस टू, और ये रहा हमारा ए। ठीक है, अब देखो इसको जीरो बनाना है तो इसमें इसको माइनस कर लेते हैं, apply R one R one minus R three R one minus R three कर लेते हैं। देखो क्या मिला हमको R one minus R three करने से, one minus zero one zero minus zero zero minus one minus minus plus one zero, और ये है one zero one four zero one four ऐसा है। ठीक है, और यहाँ पे हमारा जीरो जीरो माइनस वन और R one minus R three करते हैं, minus two plus five three one minus two minus one minus one plus three one, और ये रहा A minus five minus two three minus five two minus three. अच्छा, अभी इसको जीरो करना है तो आर टू में फोर आर थ्री घटा जोड़ दो, apply R three R three plus four R three R two plus four R three, R two change करना है, दो में इसको जीरो बनाना है, R two R two plus four R three, तो क्या आ रहा है यहाँ से one zero zero, R two plus four R three zero, ये वन प्लस जीरो जीरो और यहाँ फोर माइनस फोर जीरो। ठीक है, और ये हुआ जीरो, ये वन है ना पहले से, जीरो जीरो माइनस वन। अब यहाँ पर थ्री माइनस वन वन और R two plus four R three, R two five है, अब फोर आर थ्री करेंगे तो माइनस बीस, पंद्रह माइनस बीस, पाँच माइनस बीस माइनस पंद्रह, माइनस दो आठ छः, माइनस दो प्लस आठ छः, तीन माइनस बारह माइनस नौ, और यहाँ पर है माइनस पाँच दो माइनस तीन ए।
ठीक है। और अब देखो क्या हो रहा है हमारा कि इसको हमको प्लस वन लाना है, तो apply R three minus R three, R three को माइनस से गुना कर लेते हैं, तो क्या आ गया हमारा, देखो तो one zero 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 one zero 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 one. अब इधर आप मल्टीप्लाई कर लो, हो रहा है थ्री माइनस वन वन, ठीक है, माइनस पंद्रह छः माइनस नौ माइनस नौ, कुछ गड़बड़ है यहाँ पे, चार से तीन आया हमारा R two plus three R one three R three, ठीक है, तीन आर थ्री हमारा है R three minus R two, सही है। अच्छा सॉरी, यहाँ तो माइनस टू है भाई, ये माइनस थ्री माइनस टू है, यहाँ भी क्या है हमारा माइनस टू है। अच्छा अब यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, तो यहाँ पर माइनस टू था ना, तो यहाँ कितना आ गया हमारा माइनस टू था, तो R two plus four R three, R two है three plus four R three, तो थ्री और माइनस आठ, थ्री माइनस आठ माइनस पाँच, तो यहाँ भी हो गया हमारा माइनस पाँच, सही है, ठीक है, ये हो गया हमारा माइनस फाइव और हो गया फाइव, माइनस से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये बन गया फाइव और ये बन गया माइनस टू और ये बन गया टू और ये हो गया ए, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा धैर्य रखना है, प्लस माइनस थोड़ा, तो आई बन गया ये, तो दिस इम्प्लाइज ए इनवर्स जो है ये वाला चीज़ हमारा ए इनवर्स आ गया। तो ए इनवर्स क्या आ गया, three minus one one minus fifteen six minus five five minus two और टू, ठीक है बच्चों। तो ये हमारा आंसर हो गया। तो थोड़ा सा लॉन्ग क्वेश्चन है, ठीक है। चलो ये था हमारा लॉन्ग का दो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, लॉन्ग का three. Prove that A is neither symmetric matrix nor skew symmetric matrix. दिखाना है कि ये ना तो सिमेट्रिक और ना ही स्क्यू सिमेट्रिक है। तो सॉल्यूशन देखो, ए बराबर तीन तीन माइनस एक माइनस दो माइनस दो एक माइनस चार माइनस पाँच और दो। अभी हमको सिमेट्रिक दिखाना है, तो ए डैश बराबर क्या हो गया, जो रो है वो कॉलम बना दो, three three minus one minus two minus two one और minus four minus five two, ऐसा आ रहा है। तो साफ दिख रहा है कि and यहाँ से अगर हम लोग माइनस निकाल लेते हैं कॉमन, तो ए डैश बराबर अगर माइनस कॉमन निकाल लेते हैं तो क्या हो जाएगा, minus three two four, minus three two five, one minus one two, ठीक है। तो clearly clearly A dash equals to not equals to A and A dash not equals to minus A. तो ए डैश ना तो ए है और ना ही माइनस ए है, तो दिस इम्प्लाइज, ठीक है, A is neither neither symmetric matrix neither symmetric matrix nor skew symmetric matrix, nor skew nor skew symmetric matrix, ठीक है, ये हो गया। अब फिर क्या बोल रहे हैं, also express A as a sum of symmetric and skew symmetric matrix. Now again अब सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक के सम में लिखना है। अगेन ए इक्वल्स टू क्या होता है, one by two A plus A dash plus one by two A minus A dash. ये सिमेट्रिक होता है, ये स्क्यू सिमेट्रिक होता है। तो दिस इम्प्लाइज, तो A equals to one by two, A देखो क्या है हमारे पास, ए हमारे पास है three three minus one minus two minus two one और माइनस फोर माइनस फाइव टू, ये ए आया प्लस ए डैश, इसी को पलट के लिख देंगे three three minus one minus two minus two one और माइनस फोर माइनस फाइव टू, ये हो गया। ये तो हमारा ए प्लस ए डैश हो गया और plus one by two A minus A dash, तो ये आ रहा है three three minus one minus two minus two one minus four minus five two minus three minus two minus four three minus two minus five minus one one two, ठीक है, ऐसा। तो this implies A equals to one by two. अभी यहाँ से क्या करते हैं हम लोग, तीन और तीन छः, दो माइनस दो तीन माइनस दो एक, माइनस एक माइनस चार माइनस पाँच, दो माइनस दो प्लस तीन माइनस पाँच, माइनस दो माइनस दो माइनस चार, ठीक है। अच्छा माइनस दो प्लस तीन है ना, एक आएगा, एक, और माइनस दो माइनस दो माइनस चार, एक, अब प्लस एक माइनस पाँच तो माइनस चार आ रहा है। अभी देखो माइनस चार माइनस एक, माइनस चार माइनस एक माइनस पाँच, माइनस पाँच एक माइनस चार, दो और दो चार, और प्लस माइनस यहाँ पे प्लस वन बाई टू। अब देखो यहाँ से तीन में तीन गया जीरो, तीन माइनस माइनस प्लस दो पाँच, माइनस एक प्लस चार तीन, दो माइनस दो माइनस तीन माइनस पाँच, माइनस दो माइनस माइनस प्लस दो जीरो, और एक माइनस माइनस प्लस पाँच छः, माइनस चार माइनस एक माइनस माइनस प्लस एक, तो ये तो माइनस तीन आ गया, और पाँच माइनस तो माइनस छः आ गया, और दो माइनस दो जीरो आ गया। ठीक है, अब इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं एक बटे दो से, तो ये हमारा एक सिमेट्रिक और एक स्क्यू सिमेट्रिक आ जाएगा। छः बटे दो तीन, एक बटे दो माइनस पाँच बटे दो, एक बटे दो माइनस चार बटे दो माइनस दो माइनस दो, माइनस पाँच बटे दो माइनस दो दो, प्लस जीरो पाँच बटे दो तीन बटे दो, माइनस पाँच बटे दो जीरो, छः बटे दो तीन, तो माइनस तीन बटे दो माइनस तीन जीरो। तो ये हमारा सिमेट्रिक और एक सिमेट्रिक हो गया, स्क्यू सिमेट्रिक, तो ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर तीन, ठीक है, लॉन्ग का। चलो क्वेश्चन नंबर चार देते हैं। क्या कह रहा है, sum of three numbers is six, thrice the third, twice the third number when added to first number gives 7. On adding the sum of second and third number to the thrice the first number we get find 12. Find the number using matrix method. चलो सॉल्यूशन, लेट बोल रहा है कि तीन संख्याओं का योग छः है, तो लेट मान लेते हैं, let three numbers, three numbers are x y z, मान लेते हैं तीन नंबर क्या एक्स वाई जेड है। तो अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्नानुसार क्या कह रहा है, तीनों का सम x जोड़ y जोड़ z बराबर तीन संख्याओं का योग छः है, तो ये आ गया छः, इक्वेशन वन बन रहा है। ठीक है, तीन संख्याओं का योग क्या आ गया, छः आ गया। अच्छा अब देखो दूसरा, कह रहा है पहले संख्या में तीसरे संख्या का दो गुना जोड़ने पर, पहला संख्या और तीसरे संख्या का दो गुना जोड़ने पर, तो प्लस तीसरे संख्या, पहले तीसरे संख्या का दो गुना जोड़ने पर, तो तीसरा संख्या जेड है तो इसका दो गुना जोड़ने पर दो जेड क्या प्राप्त होगा, क्या प्राप्त होगा, जोड़ने गुना जोड़ने पर सात प्राप्त होता है, तो ये हो गया सात, इक्वेशन टू। और फिर तीसरा क्या कह रहा है, दूसरे तथा तीसरे संख्या में पहले संख्या का तीन गुना जोड़ने पर, पहले संख्या का तीन गुना दूसरे तथा तीसरे में जोड़ने पर बारह प्राप्त होता है, ये हो गया नंबर तीन। तो ये हमारा जो है बन गया इक्वेशन। तो इसको मैट्रिक्स के रूप में लिखेंगे, तो इसी को हम लोग लिख सकते हैं एक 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 जीरो दो तीन एक एक, और यहाँ है हमारे पास एक्स वाई जेड, और ये है हमारे पास छः सात बारह। ठीक है, it is in the form of, it is in the form of A X equals to B, where, जहाँ पर वेयर ए का जो मान है एक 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 जीरो दो और तीन एक एक है, और x का जो मान है एक्स वाई जेड और b का जो मान है छः सात बारह। चलो अब a का इन्वर्स निकालेंगे तो ही हमारा काम होगा। तो सबसे पहले डिटर्मिनेंट ए क्या हो गया, एक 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 जीरो दो तीन एक एक, किसी पर एक्सपेंड कर लो आर वन पे ही वन, ये रो ख़त्म ये कॉलम ख़त्म, जीरो माइनस दो माइनस वन, ये रो ख़त्म ये कॉलम ख़त्म, एक माइनस छः प्लस वन, ये रो ख़त्म ये कॉलम ख़त्म, एक माइनस जीरो, तो क्या आ गया हमारा एक गुना माइनस दो माइनस एक गुना माइनस पाँच एक गुना एक माइनस दो प्लस पाँच प्लस एक, छः में दो गया क्या बचा चार। ठीक है, तो यहाँ से हमारा जो है क्या हो गया डिटर्मिनेंट ए चार आ गया। तो ए इनवर्स एग्जिस्ट कर गया, अगर एग्जिस्ट नहीं करता तो यहीं पे बोल देते हैं कोई सोल्यूशन नहीं है। तो डिटर्मिनेंट इक्वल्स टू चार नॉट इक्वल्स टू जीरो, तो this implies A inverse exist. A inverse क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा। अब चलो इसका हम लोग कोफैक्टर लिखते हैं। तो कोफैक्टर लिखने के लिए क्या करते हैं, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, ठीक है। तो देखो इस तरह से ये हो गया हमारा। तो ए वन वन सबका साइन दे दो, plus minus plus minus plus minus plus minus plus. अब देखो ए वन वन ये रो खत्म, देखो ए वन वन क्या हो रहा है, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, zero minus two, zero minus two, तो zero minus two minus two हो गया। फिर ए वन टू, ये रो ये कॉलम खत्म, ये रो ये कॉलम खत्म, एक माइनस छः, तो एक माइनस छः माइनस पाँच, तो माइनस पाँच का क्या बना पाँच, एक तीन, देखो एक तीन ये ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, एक माइनस जीरो तो एक बचा, तो यहाँ से हो गया एक। फिर दो एक, दो एक ये है, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, एक माइनस एक जीरो, तो ये तो दो एक जीरो हो गया। दो दो, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, एक माइनस तीन माइनस दो, तो माइनस दो, और अब दो तीन, दो तीन, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, एक माइनस तीन फिर से माइनस दो, ठीक है, फिर से माइनस दो, तो माइनस दो माइनस दो प्लस दो हो गया। अब तीन एक, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, दो माइनस जीरो दो, तीन दो, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, दो माइनस एक एक, और फिर तीन तीन, ये रो खत्म, जीरो माइनस एक तो माइनस एक, तो माइनस एक। तो इस तरह से क्या हुआ, तो this implies adjoint A equals to क्या है तुम्हारे पास, माइनस दो पाँच एक जीरो माइनस दो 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 माइनस एक माइनस एक, ये आ गया हमारा एडजॉइंट ए, ठीक है। अच्छा अब चलो A inverse and A inverse equals to क्या होता है, ए इनवर्स इक्वल्स टू एक बटे डिटर्मिनेंट ए गुना एडजॉइंट ए, एडजॉइंट ए ये होता है। तो एक बटे डिटर्मिनेंट ए कितना आ गया तुम्हारा, चार, डिटर्मिनेंट ए आ गया चार, adjoint A minus two zero two five minus two minus one one two minus one, ये डिटर्मिनेंट ए ए इनवर्स आ गया हमारा, ठीक है। अब सिंस एक्स इक्वल टू क्या होता है, ए इनवर्स बी, तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, ए इनवर्स देखो क्या है तुम्हारा एक बटे चार, और ए इनवर्स देखो हमारा क्या है माइनस दो जीरो दो पाँच माइनस दो माइनस एक और एक दो माइनस एक, ये आ रहा है, ठीक है। और बी देखो क्या है हमारे पास, बी बी हमारे पास है ए है, अच्छा ये वाला एक्स था ना, वेयर ए इक्वल्स टू, ये तो हमारा एक्स इक्वल्स टू था कोमा, और ये हमारा बी इक्वल्स टू, तो बी है छः सात बारह, एक्स हो गया बी, तो छः सात बारह, बी क्या है छः सात बारह, छः सात बारह, ठीक है। अब गुना कर लो यहाँ से, एक बटे चार, तो माइनस दो गुना छः माइनस बारह प्लस जीरो चौबीस, पाँच छः के तीस, माइनस सात दूनी चौदह और माइनस बारह, ठीक है। फिर छः सात दूनी चौदह माइनस बारह, तो एक बटे चार बारह और तीस माइनस छब्बीस, चार अट्ठारह बीस, चौदह छः बीस में बारह आठ, एक बटे चार से भाग दो तो आ रहा है तीन एक दो। तो और x को हम लोग क्या लिख सकते हैं, x को लिख सकते हैं x वाई जेड, और ये किसके बराबर है, तीन एक दो के बराबर है। और इस तरह x का मान जो है वो तीन आ रहा है, y का मान एक आ रहा है और z का मान दो आ रहा है। ये हमारा आंसर है, ठीक है बच्चों। x वाई जेड का मान हमारा तीन दो तीन एक और दो आ रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर चार। चलो अगले क्वेश्चन पर जाते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच। देखो इसको हमको सॉल्व करना है, क्या है, सिद्ध करना है इतना बराबर इतना। तो सॉल्यूशन एल एच एस ले लेते हैं। तो एल एच एस हमारे पास है A square B C C square plus A C, ठीक है। यहाँ से A square plus A B B square और यहाँ से ए सी, और यहाँ से A B B square plus A C और यहाँ से सी स्क्वायर ऐसा आ रहा है, ठीक है। तो चलो सबसे पहले क्या कर लेना चाहिए अपने को, क्योंकि हमको प्रूफ करना है four A square B square C square, ठीक है, four A square B square और सी स्क्वायर। तो अगर हम हम लोग यहाँ पे क्या कर लें कि सी वन से ए कॉमन निकाल लो, सी टू से बी कॉमन निकाल, इससे सी वन से, इससे सी वन से ए, सी टू से बी और ए सी टू से बी। अच्छा यहाँ पर क्या हमारा बी सी है, ये हमारा बी सी है, इससे बी और इससे सी। तो taking common Taking common A from C one, B from C two and C from C three. देखो ए बी सी निकाल लिए कॉमन, ठीक है, इससे ए, इससे बी, इससे सी, तो ए निकाल लें तो यहाँ क्या बचा, ए बचा, यहाँ पर क्या बचा, ए प्लस बी बचा, यहाँ पर क्या बचा, बी बचा, यहाँ से बी निकाल लें तो यहाँ सी बचा, यहाँ बी बचा और बी प्लस सी बचा, यहाँ से सी निकाल लें तो क्या बचा, सी प्लस ए, ए और सी बचा, ये बच गया हमारा, ठीक है। तो हम लोग इस तरह से A plus B plus C common निकाल लिया। अब देखो क्या करते हैं हम लोग कि जीरो बनाने का कोशिश करते हैं, जीरो बनाने का कोशिश करते हैं हम लोग। तो क्या किया जाए, इस आर वन में अगर आर टू आर थ्री को जोड़ के घटा देंगे तो ये जीरो हो जाएगा। तो apply R one, R one plus A R one minus R two minus R three, देखो तो क्या आ रहा है, ए बी सी, तो R one minus R two, A minus B minus A minus B, A कटा minus B minus B minus two B, C minus C minus B minus B minus C, तो सी सी कट के यहाँ भी देखो तो क्या आ रहा है, देखो यहाँ पे आर वन क्या है, C minus B minus B minus C, तो सी सी कट गया, बचा माइनस टू बी। जैसे इसी में क्या था तुम्हारा, A minus A minus B minus B, तो ये कट गया तो माइनस बी, और ये तो हो जाएगा C plus A minus A minus C zero बन गया, और यहाँ पर क्या बचा, A plus B B A B B plus C C, ठीक है। तो इसको हटा देते हैं हम। देखो अभी यहाँ से क्या हो रहा है, बी और कॉमन आ रहा है, टू बी कॉमन निकाल सकते हो यहाँ से, या माइनस टू बी भी कॉमन निकाल सकते हो, ठीक है। Taking common, taking common minus Q निकाल लें, माइनस हटाओ, सिर्फ क्या करते हैं टू बी निकाल लेते हैं, two B from R one, R one से कॉमन निकाल लिए, तो यहाँ से हो गया टू बी कॉमन निकाल रहे हैं तो ए बी स्क्वायर सी। तो अब देखो यहाँ से क्या हो रहा है, टू बी निकला तो minus one minus one zero, A plus B B A B B plus C C. चलो अब सी वन में सी टू घटा देते हैं, apply C one, C one minus C two, देखो तो क्या आ रहा है तुम्हारा यहाँ से two A B square C, Two A B square C और सी वन में C two minus one minus minus plus one zero, A plus B minus B A, B minus B minus C तो minus C, minus one B B plus C zero A C. अब देखो दो जीरो मिल गया हमको आर वन में, तो आर वन पर एक्सपेंड कर देते हैं, expand along R one, R one पर क्या करो एक्सपेंड कर लो, तो this implies two A B square C, two A B square C zero minus minus plus one, तो ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, A C minus zero, A C minus zero और फिर माइनस प्लस माइनस प्लस, तो प्लस जीरो हो गया यहाँ से। तो यहाँ से क्या बचा two A B square C into, यहाँ पर खाली जीरो ए सी बचा, और फाइनल हमको क्या प्रूफ करना था फोर, तो कहीं से फोर और हमारा आना चाहिए था ना, अच्छा हाँ टू निकला और और हम माइनस जो कर रहे हैं माइनस माइनस, तो हमारा two A square B C हो रहा है, तो फोर देखो कहीं से और आना चाहिए, हाँ यहाँ से ए सी, अच्छा ये जीरो नहीं है, ये ए सी ए है, तो A C minus minus plus A C, यहाँ भी ए सी है हमारा, ठीक है, ये सी है, तो ये ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, A C minus minus plus A C तो टू ए सी, तो दो दूनी चार, A square B square C square, और ये हमारा आर एच एस है। ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। ठीक है, तो बच्चों आज हम लोगों ने पूरा का पूरा क्वेश्चन बैंक सॉल्व कर लिया, चैप्टर फोर्थ हमारा डिटर्मिनेंट, और बच्चों बहुत मेहनत लगती है इसको सॉल्व करने में, तो आप लोग लाइक ज़रूर कर दें। ठीक है बच्चों, इससे क्या होता है कि हम लोगों का उत्साह बढ़ता है, तो आप लोग लाइक ज़रूर करें और शेयर दोस्तों के साथ ज़रूर करें, और अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो ज़रूर कर लें। ठीक है बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।